Hello everyone, welcome to IASPCS simplified. And इस लेक्चर सीरीज में हम स्टार्ट करने वाले हैं BPSC prelims 68 BPSC के लिए मॉक टेस्ट से, ठीक है। हालांकि ये मॉक टेस्ट मेरे द्वारा डिज़ाइन नहीं किया गया है, ये मॉक टेस्ट मैंने उठाया है perfection IAS के फुल लेंथ टेस्ट से, ठीक है। और ये जो मॉक टेस्ट है ना, इसमें हम लोग 140 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्योंकि 10 क्वेश्चन जो एप्टीट्यूड का होगा वो मैं छोड़ दूंगा, क्योंकि वो टाइम टेकिंग होगा और कोई फ़ायदा नहीं है उसको करके, ठीक है। पूरी कंप्लीट 150 क्वेश्चन, 140 क्वेश्चन देखना, और मैं एक्सप्लेनेशन पार्ट भी दूंगा, उसको हम लोग लेके कैरी आउट करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो ये क्वेश्चन जो सीरीज़ है वो BPSC 68 prelims test series, जो नौवीं test series थी perfection IAS की, उसकी मैंने उठाई है, ठीक है। ये सेट बी से था, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। कहता है क्वेश्चन नंबर 1, कह रहा है which one of the following statement is not correct about Balban. Balban के बारे में कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो करेक्ट नहीं है, ठीक है। तो जब करेक्ट नहीं है खोजना है तो करेक्ट कौन कौन है वो देख लेते हैं। कहता है he eliminated the power of Turkan e Chahalgani गानी, बिल्कुल ये करेक्ट था, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। तुर्कान ए चहलगानी का वो पावर को उन्होंने एलिमिनेट किया था, बिल्कुल सही है। वो कहते थे ना डिवाइन किंगशिप, मतलब जो है सो हम हैं, ठीक है। अब अगले ऑप्शन पे चलते हैं। कहता है ही he quelled down the revolt of Bengal, बिल्कुल ये भी करेक्ट है। जो बंगाल में रिवोल्ट्स जो थोड़े बहुत उठ रहे थे उसको इन्होंने क्वेंच कर दिया था, हटा दिया था। He propounded the theory of Niyabat e Khudai, बिल्कुल ये भी करेक्ट है, इसके बारे में हम लोग समझेंगे। He introduce the iqtadari system, iqtadari system को इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था क्या? अगर आपको ये लग रहा है तो आप बिल्कुल गलत हो, इक्तेदारी सिस्टम को इल्तुतमिश ने किया था, ठीक है। तो ऑप्शन डी हमारा जो है ना वो करेक्ट नहीं है, हमें, हमें not correct जानना है, सो आंसर हो जाएगा डी। एक चीज़ याद रखिएगा, जब भी एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है ना तो आप पहले उस चीज़ को पॉइंट आउट कर लो कि पूछ क्या रहा है, जैसे not correct, correct पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, ठीक है। इस बात का वो खास ख्याल रहना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में आप फंस सकते हो इस तरीके से, ठीक है। तो आपको पता ही है इक्तेदारी सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया था इल्तुतमिश के द्वारा। अच्छा, कुछ चीज़ें और जान लेते हैं। बलबन, बलबन का जो एक्चुअल नेम था वो बहाउद्दीन था। नसरुद्दीन महमूद ने इनको ये, इनको एक टाइटल दिया था, तो उलुग खान कहते हैं, ठीक है। अब देखिए, और बलबन जो थे उन्होंने जिल ए इलाही की टाइटल खुद से लिया था। उनका टेन्योर था 1266 से लेकर 1286 सेंचुरी तक, ठीक है। और अपने कुछ, आ, कुछ अननोन और अनजान और वियर्ड थ्योरीज के लिए वो काफ़ी फेमस थे, जिनमें वो अपने आप को कहते थे कि वो एक तरीके से गॉड के द्वारा भेजे गए किंग हैं, ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गॉड हैं, जिनको नियामत एक खुदाई भी कहते थे खुद को, ठीक है। इस चीज़ का याद रखना है आपको। एक चीज़ और है, जैसे ही वो पावर लिए थे वो तुर्कान ए चहलगानी को कंप्लीटली वो कर दिए थे, ख़त्म कर दिए थे, और वो स्टार्ट किया गया था इल्तुतमिश के द्वारा, ठीक है।
इस चीज़ का ख्याल रखना है। एक चीज़ याद रखिएगा, जो रिवोल्ट हुआ था ना बलबन के समय में, एकमात्र रिवोल्ट था जो किया गया था सूबेदार ऑफ बिहार तुगरैल खान के द्वारा, जो 1279 सेंचुरी में किया गया था, जो कि इसको ख़त्म कर दिया गया था बलबन के द्वारा, ठीक है। और करने के बाद जो रिबेल्स थे उनको हैंग कर दिया गया था, ठीक है। This is all about the question given in the given in the in the given set. Question number two, two पे चलते हैं, ठीक है। कह रहा है in which of the following movement, ऐसा कौन सा मूवमेंट था जिसमें वुमेन्स पार्टिसिपेशन जो था वो मैक्सिमम था, वुमेन्स का पार्टिसिपेशन मैक्सिमम था, ये समझना है। एक चीज़ जान लीजिए, गांधी जी जो थे ना वो काफ़ी इस बात का काफ़ी ध्यान रखते थे ना कि वुमेन्स की पार्टिसिपेशन बढ़े। वुमेन्स की पार्टिसिपेशन बढ़ने का ये मतलब हुआ, अगर वुमेन हमारे कोर फील्ड में आती हैं तो पार्टिसिपेशन बढ़ता है ना, तो इफेक्टिवनेस बढ़ता है। मतलब क्या हो गया कि इफेक्टिवनेस बढ़ेगा। जैसे नीतीश कुमार ने किया है, 35% रिजर्वेशन जो उन्होंने, अ, हॉरिजॉन्टल प्रोवाइड किया है वुमेन्स के लिए, उससे क्या हो रहा है, उससे क्या हो रहा है, involvement of women in the, in the state PCS या फिर कोई भी गवर्नमेंट जॉब में बढ़ रहा है। इससे क्या हो रहा है कि इफेक्टिवनेस बढ़ रहा है, लोगों को लग रहा है कि हाँ वुमेन का पार्टिसिपेशन बढ़ रहा है, वुमेन एडुकेट हो रही हैं, वुमेन आगे बढ़ रही हैं, तो इससे क्या हो रहा है, एक, एक सोसाइटी में एक पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। तो ये एक वजह था गांधी जी इस बात पे फोकस करते थे, ठीक है। तो मोस्टली जो सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेशन हुआ है ना वो सीडीएम की बात, सीडीएम में ज़्यादा हुआ है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में, ठीक है। आपको पता होगा कि दांडी यात्रा जो किए थे वो साल्ट, सॉल्ट लॉ को ब्रोक किए, जैसे सॉल्ट लॉ को तोड़े सीडीएम को स्टार्ट किया था, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को, ठीक है। उनको हमेशा याद, उनका ये हमेशा गांधी जी का कहना होता था कि वुमेन का रोल काफ़ी होना चाहिए किस चीज़ के लिए, तो लीकर एंड फॉरेन क्लोथ्स के जो सोप्स होते हैं उनको हटाने के लिए। उसमें क्या होगा, अगर फॉरेन क्लोथ्स को वो हटाएंगे तो वहाँ पे वायलेंस नहीं इन्वॉल्व होगा। देखो वैसे भी वुमेन का केस में देखा जाता है वायलेंस लेस, अ, पार्टिसिपेशन होता है most of the majority of the case, case अगर हम लोग बात करें तो, ठीक है। और एक चीज़ याद रखिएगा, इसी आंदोलन में एक जो रिलेटेड था धारसाना सॉल्ट वर्क्स वाला जो केस हुआ था उसमें सर-, सरोजनी नायडू ने लेड किया था। तो आप अच्छे तरीके से समझ गए सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में पार्टिसिपेशन किनका सबसे ज़्यादा था, तो ज़्यादा था वुमेन्स का, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे। क्वेश्चन नंबर 3 कह रहा है Rangpur where the contemporary of Harappa civilization was found in. Rangpur जो है एक कंटेम्प्रेरी है किसका, तो हड़प्पन सिविलाइजेशन का, वो कहाँ पे मिला है, ठीक है। तो ये समझना है, ये मिला है सौराष्ट्र रीजन में, ठीक है। बिल्कुल सौराष्ट्र रीजन आप समझ सकते हो, अरेबियन सी के पास जो कोस्टल रीजन है गुजरात स्टेट का, उसको कहते हैं, ठीक है। ये किस बेसिस पे मिला है, तो लार्ज वेजिटेटिव रिमेन्स, साथ साथ में ये कहा जा रहा है कि यहाँ के जो लोग थे वो राइस को कल्टीवेट करते थे, बाजरा एंड मिलेट्स को भी कल्टीवेट करते थे, ठीक है। तो अभी समझ लीजिए रंगपुर की बात हो रही है जो कि कंटेम्प्रेरी थी, समकालीन थी हड़प्पन सिविलाइजेशन की, वो कहाँ पे मिली है, तो सौराष्ट्र रीजन में, गुजरात रीजन में, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे, जहां जो एक्सप्लेनेशन होगा मैं दूंगा complete explanation, you need not to worry about that, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं। कह रहा है फ्रॉम विच इंस्क्रिप्शन, ऐसे कौन सी इंस्क्रिप्शन है of the following dynasty Lumbini was known as Buddha's birth place. देखिए लुम्बिनी कहाँ पे, नेपाल में है।
लेकिन ये चीज़ें कहाँ हमें पता तो नहीं चली, कोई तो कहा नहीं ना, तो हमें ये पता चला इंस्क्रिप्शन से। इंस्क्रिप्शन होता है ऐसे जो रिटर्न स्टेटमेंट्स होते हैं जो जो कहीं पे गुधे होते हैं, ठीक है, स्टोन पे हो गया, कहीं पे भी, स्टोन्स मोस्टली स्टोन्स ही होता है। तो ये समझिए ऐसा कौन सा इंस्क्रिप्शन है, ठीक है, कौन सा ऐसा इंस्क्रिप्शन है जहाँ पे हमें ये पता चला कि जो बुद्धा जो है, गौतम बुद्धा, उनके जो बर्थ प्लेस है ना वो लुम्बिनी है, नेपाल है। तो याद रखिएगा ये जो था ये मौर्यन इंस्क्रिप्शन था, ठीक है, इस चीज़ का हमें खासा ख्याल रखना है, मौर्यन इंस्क्रिप्शन था। और एक चीज़ और समझते हैं, मौर्यन डायनेस्टी के जो रूलर थे king Ashoka, the great Ashoka, उनकी एक पिलर इंस्क्रिप्शन थी जिसका नाम था रुमेंडई पिलर इंस्क्रिप्शन, ठीक है। उसमें हमें ये खासकर पता चला कि जो गौतम बुद्ध हैं वो बिलोंग करते थे लुम्बिनी से, ठीक है। इसी इंस्क्रिप्शन में ये देखा गया ना कि एक बार अशोक जाते हैं वहाँ पे, ठीक है, एक बार जाते हैं अपने जो उनका जो कोरोनेशन चलते रहता है, उनका जो उनकी जो किंगडम चलते रहती है, उसमें एक बार जाते हैं वो वहाँ पे पूजा करने के लिए, वर्शिप करने के लिए। आपको पता होगा कि अशोक जो है वो फॉलोअर हो गए थे गौतम बुद्धा के, ठीक है। तो वहाँ जा कर के वो वर्शिप करते हैं उस प्लेस की, साखी मुनि जहाँ पे बॉर्न हुए थे वहाँ पे, और साथ साथ में वहाँ के लोगों का टैक्स फ्री भी कर दिए थे, ठीक है, टैक्स फ्री कर दिए थे और वहाँ पे खा, खास ध्यान रखे थे। तो आपको याद रखना होगा, पहला कंडीशन तो ये याद रखना होगा कि जो अशोक थे वो जो हैं गौतम बुद्ध के फॉलोअर्स थे, साथ साथ में जो पिलर इंस्क्रिप्शन जिसमें ये डिटेल मिली है लुम्बिनी वाली, वो रुमेंदेई पिलर इंस्क्रिप्शन है जो अशोक से बिलोंग करता था और जो बिलोंग करता था। अब हम लोग को मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। कह रहा है on the bank of which river Gautam Buddha, जिन्होंने अटेन किया था एनलाइटनमेंट को, ठीक है, तो वो रिवर है निरंजना, बिल्कुल कहाँ पे किया था, निरंजना रिवर पे, ठीक है। और कब किया था, तो रात थी वैशाख पूर्णिमा की, ठीक है, और वो बैठे थे पीपल के पेड़ के नीचे समाधि लगा के, तब उन तब उनको इनलाइटमेंट प्राप्त हुआ था, ठीक है। और उसी ट्री को आज बोधि ट्री कहते हैं, ठीक है ना। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। कह रहा है in which in which one of the following language was the earliest Jain literature compiled. ऐसा कौन सा लैंग्वेज है जिसमें अर्लीस्ट जैन लिटरेचर को कंपाइल किया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा अर्ध मगही में, मगधी में, अर्ध मगधी में इसको कंपाइल किया गया है, ठीक है। देखिए जितने भी सारे जैन रिलीजियंस के लिटरेचर्स है ना, उनको रिटर्न लिखा गया है प्राकृत लैंग्वेज में, इस चीज़ का ध्यान रखना है, प्राकृत लैंग्वेज में बेसिक लिखा गया है। बारह जो अंग है ना उसको अर्ध मगधी में लिखा गया है, जो बारह अंगाज हैं इनके, किनके, तो हम बात कर रहे हैं अभी जैन लिटरेचर के, उनको लिखा गया है अर्ध मग, मगधी में, ठीक है। और एक चीज़ का ख्याल रखना है कि जो होली बुक्स हैं जो फाइनली कंपाइल किए गए सिक्स सेंचुरी एडी में, कहाँ किए गए, वल्लभी नियर गुजरात में किए गए, ठीक है। और अभी जो जैन लिटरेचर को ट्रांसलेट किया जा रहा है ना, वो हर एक लैंग्वेज में किया गया है, इस चीज़ का हमको ध्यान रखना है। हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं सेवन पे। क्वेश्चन सेवन क्या कह रहे हैं कि battle that laid the foundation of Muslim domination in India. ऐसा कौन सा बैटल था जहाँ पे मुस्लिम की डोमिनेंस बढ़ गई, डोमिनेशन बढ़ गई, तो ये हमें बताना, ये है सेकंड बैटल ऑफ तराई, ठीक है। सेकंड बैटल ऑफ तराई किसके किसके बीच हुआ था, ये हमको समझना है। ये हुआ था मोहम्मद गौरी, मोहम्मद घोरी के बीच में, as well as Rajput army Prithviraj Chauhan के बीच में, ठीक है। ये कब हुआ था, ग्यारह सौ बिरानवे एडी में हुआ था, कहाँ पे, तराई, ठीक है।
इस बैटल में पृथ्वीराज चौहान डिफीट किए गए थे किसके द्वारा? मोहम्मद गोरी के द्वारा। और इस बैटल के बाद मुस्लिम पावर को माना जाता है कि वो स्ट्रांगली इन रूट हो गए थे नदर्न इंडिया में, which may be regarded as the turning point of Indian history. So well, moving to the next question. कह रहा है which of the following ruler increase the land revenue to overcome financial difficulties. ऐसा कौन सा रूलर थे जिन्होंने लैंड रेवेन्यू को इंक्रीज किया था? ठीक है, लैंड रेवेन्यू को इंक्रीज करके फाइनेंशियल डिफिकल्टीज को बढ़ाने के लिए, वो ख़त्म करने के लिए ये स्टेप लिया था। तो ये थे मोहम्मद बिन तुगलक। देखिए इन्होंने स्टेप बहुत काफ़ी अच्छे अच्छे लिए थे, लेकिन जब स्टेप्स लेते थे ना तो इनकी किस्मत बहुत ख़राब थी, इस चीज़ का ख्याल रखना है। इनकी किस्मत इतनी ख़राब थी कि ये दोआब रीजन में जाते हैं, ठीक है, दो रिवर के बीच के रीजन को दोआब कहते हैं, वहाँ जाके ये टैक्स बढ़ाते हैं, सोचते हैं दोआब रीजन में तो अच्छा कल्टीवेशन होगा, उसी साल फेमाइन आ जाता है। इसी तरीके से दौलताबाद कैपिटल शिफ्ट करते हैं, फिर वहाँ शिफ्ट करते हैं तो पता चलता है कि वो दिल्ली पे कंट्रोल इनका कम हो गया, फिर दिल्ली भागते हैं। तो ये थोड़े किस्मत के कमज़ोर रहते हैं। इस तरह मोदी जी है ना, डिमोनेटाइजेशन कर दिए, फेल हो गया। इस तरह के कंसेप्ट है कुछ मोहम्मद बिन तुगलक का, याद रखिएगा। और काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। हालांकि इनका इंटेंशन सही रहता था, लेकिन इनमें इनमें क्या होता था कि बहुत सारी डिफिकल्टीज ऐसे आती थी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। नाइन कह रहा है ग्लोबलाइजेशन में, बहुत ही आसान क्वेश्चन। ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है देखते हैं। Integration of economy, integration of various sector of economy, integration of domestic economy with the global economy. देखिए ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या होता है ना, जो भी स्टेट है ना, जो हमारे डोमेस्टिक है ना इकोनॉमी को, उसको हम लोग को इंटीग्रेट करके ऐड करके ले जाना है कहाँ पे, ग्लोब पे, ग्लोबल इकोनॉमी से ऐड करना है। तो यहाँ इसका आंसर सी हो जाएगा बिल्कुल। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। कहता है ऐसा कौन सा उपनिषद है जिसको ट्रांसलेट किया गया है किसके द्वारा, दारा शिकोह के द्वारा, in Persian under the title of. अब देखिए Upanishad were translated by Dara Shikoh in Persian under the title of. ऐसा उपनिषद जो है उनको ट्रांसलेट किया गया है दारा शिकोह के द्वारा पर्शियन लैंग्वेज में, किस टाइटल में किया गया है ये, ठीक है। तो ये किया गया है आपको सिर सिराय सिराय अकबर के में किया गया है, ठीक है, ठीक है। और एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, दारा शिकोह जो थे ना वो एल्डेस्ट सन थे किसके, तो पांचवें मुगल एम्पायर शाहजहां के, एंड उनके ब्रदर और उनका ब्रदर कौन था, औरंगजेब था, ठीक है। Sara Akbar is in in his translation of the Upanishad in Persian, his other, और इनके अदर अदर कुछ फेमस इंक्लूड्स वर्क को जानते हैं, उसमें क्या है, Majma ul Bahrain which were devoted to a revelation of the mystical affirmation between Sufic and Vedantic speculations, ठीक है। This is all about the question number ten. अब हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन पे मूव करते हैं। अगर आपको लगता है मेरा एक्सप्लेनेशन बहुत ज़्यादा हो जा रहा है तो आप ये भी बता सकते हो, मैं उसको और सिर्फ ऑप्शंस बता के आगे निकल सकता हूँ, बट एक्सप्लेनेशन रहेगा तो मुझे लगता है थोड़ा आपका अंडरस्टैंडिंग क्लियर होगा, कुछ चीज़ें ज़्यादा समझ में आएगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे चलते हैं। ग्यारह में क्या है, क्या कर रहा है, which one of the following sultan of Delhi abolish the zakat tax on grains. तो एक टैक्स था जकात जो ग्रेन्स पे था, उसको किस किस उसको किसने, कौन से रूलर ने हटाया था, तो याद रखिएगा ये थे सिकंदर लोदी, ठीक है।
याद रखिएगा सिकंदर लोदी थे। सिकंदर लोदी जो थे सुल्तान थे, बिटवीन कब से कब थे? चौदह सौ अंठानवे से लेके पंद्रह सौ सत्रह एडी तक थे। वो काफ़ी अच्छे जेनरस थे और एक अच्छे रूलर थे, याद रखिएगा लोदी वंश के। तो याद रख, एक चीज़ और हमको समझना है कि सिकंदर लोदी जो थे ना वो आ, बहुत काफ़ी इंटरेस्ट लेते थे किसमें, तो लैंड रेवेन्यू मैनेजमेंट में, ठीक है। उन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था गजे सिकंदरी। गजे सिकंदरी क्या है? एक मेजरमेंट है, लैंड, लैंड मेजरमेंट का टेक्निक है, ठीक है। और इसको यूज़ किया गया बाद में शेरशाह सूरी के द्वारा और एज वेल एज अकबर के द्वारा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है? कह रहा है कुछ पेयर्स हैं जो कंसिडर करना है। Years of Congress session president कौन थे? काफ़ी इजी क्वेश्चन है, अगर आप बार बार अगर मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पढ़ रहे हो तो आपको आसान लगेगा, ठीक है। आप देखिए क्या कहते हैं। सबसे पहले चीज़ जान लीजिए कि पूछ रहा है कि कौन सा इसमें जो करेक्टली मैच्ड है, ठीक है। तो समझते हैं। तो 1887 जॉर्ज यूल गलत है। 1924 में महात्मा गांधी, देखिए मैं बताता हूँ आपको, ये तो एब्सोल्युटली करेक्ट है। 1924 में बेलगाम सेशन में महात्मा गांधी ने पार्ट लिया था, ठीक है। और 1938 जो सेशन था वो सुभाष चंद्र बोस का हरिपुरा सेशन था, ये आपको पता है। अगर नहीं पता है तो आप अच्छे से जान लो क्योंकि आप बीपीएससी प्रीलिम्स 30 दिनों के अंदर देने जा रहे हो और आपको ये चीज़ ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। एक चीज़ समझते हैं, 1887 में ना, 1887 में कांग्रेस की तीसरी सेशन हुई थी जो कि हेल्ड हुआ था मद्रास में, और इसको, इसको जो प्रिसाइड किए थे वो थे बदरुद्दीन तैयब जी। इसका याद रखना, पहले मुस्लिम जो थे, फर्स्ट मुस्लिम जो थे जो सेशन प्रेसिडेंट बने थे वो बदरुद्दीन, बदरुद्दीन तैयब जी जी बने थे 1887 में, जॉर्ज यूल नहीं थे। इस चीज़ का हमको ध्यान रखना है, ठीक है। और इनको एन आई अनएनामसली इनको इलेक्ट किया गया था प्रेसिडेंट के लिए तीसरे सेशन में मद्रास अठारह सौ सत्तावन में, ठीक है। और ये पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के, ये भी एक क्वेश्चन बनता है इसके पार्ट का। और एक चीज़ याद रखिएगा, उनचालीसवां सेशन कांग्रेस का हेल्ड हुआ था 1924 में बेल, बेल, बेलगाम में, महात्मा गांधी जी ने उन, उनको प्रिसाइड किया था। और एक चीज़ याद रख लीजिए, ये एकमात्र सेशन था जहां महात्मा गांधी ने इनको प्रिसाइड किया था, ठीक है। So option two and three correct है। So we will move to the option number C, two and three is correct. Let's move, move to the next question. कह रहा है who were the last Europeans to come to India for trading. याद रखिएगा ऐसे कौन से रूलर थे जो लास्ट आए थे, ठीक है, तो वो थे French. French was the last to come for the trade trading, याद रखिएगा। अगर बात पूछा जाए कि first to come and last to go, तो ये पोर्तुगीज थे। सबसे पहले एंटर किए पोर्तुगीज और सबसे लास्ट में भागे 1961 के पास गोवा वो लीव किए थे, ठीक है। इनके लिए ऑपरेशन विजय चलाया गया था। I am not very sure about this, but लेकिन हाँ ऑपरेशन विजय चलाया गया था, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कुछ फ्रेंच के बारे में। तो ये लास्ट यूरोपियन पीपल थे जो हमारे यहाँ आए थे, ठीक है। कब आए थे? सोलह सौ चौंसठ में। इन्होंने इस फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी को बनाया था सोलह सौ चौंसठ में। उसके चार साल के बाद ये आए अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में लगाए, ठीक है। उसके बाद अनदर फैक्ट्री एस्टेब्लिश किया सिक्सटीन सिक्सटी नाइन एडी में मसूलीपट्टनम में, ठीक है। अब हम लोग मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। क्या कह रहा है? Who among the following leaders did not believe in the drain theory of Dadabhai Naoroji. देखिए दादा भाई नौरोजी क्या कहते थे ना, एक बहुत बड़े, एक तो समझ लीजिए इकोनॉमिस्ट थे ये, ठीक है, the grand old man of India जिनको हम कहते हैं, और बीपीएससी का फेवरेट, फेवरेट क्वेश्चन है ये ना। ये बताए थे कि जैसे कैसे, अ, ब्रिटिशर्स जो है ना, तो this is all about the drain theory. Drain theory का कहना यही था कि ब्रिटिशर्स हैं हमारे कंट्री में आ रहे हैं, हमारा बहुत ज़्यादा रॉ मटेरियल्स का वो, हमारा बहुत सारा जो, जो हमारे रिसोर्सेज हैं उसको ड्रेन कर रहे हैं और उसको लेके जा रहे हैं ब्रिटिश अपने, अपने घर यूनाइटेड किंगडम और यूके मान लीजिए, ब्रिटिश ले जा रहे हैं, ब्रिटेन ले जा रहे हैं और हमें भिखारी बना के छोड़ देना है। देखिए बात तो एग्जैक्ट सही था, ठीक है, और ये बहुत बड़े अच्छे इंसान थे, लेकिन इनके इस स्टेटमेंट को कौन एग्री नहीं करते थे, वो थे सर सैयद अहमद खान, ठीक है। इस चीज़ का ख्याल रखिएगा, सर सैयद अहमद खान इसको नहीं करते थे क्योंकि ये जो थे ना ये बहुत लॉयल थे ब्रिटिश के, याद रखिएगा। इनका, इनका मानना था, हालांकि इस चीज़ को तो एक तरीके से वो ओवरवेलम है, इनका मानना था कि जब तक ब्रिटिश ही है जो हेल्प कर पाएगी मुस्लिम्स को आगे बढ़ने में, उनके पार्टिसिपेशन को लेने में, ठीक है। तो याद रखिएगा कि अगर मुस्लिम्स तभी बढ़ सकती है जब कॉलोनियल रूल रहे, इनका मानना था ये, ठीक है। सो ये विश्वास नहीं करते थे दादा भाई नौरोजी की बातों में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे। 15 क्या कह रहा है, the first evening, the first event relating to the war of independence, जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है अठारह सौ सत्तावन की, उसमें पहली इवेंट क्या हुई थी? तो पहली इवेंट क्या हुई थी, तो उसमें सिपाही जो थे वो मार्च, मार्च किए थे दिल्ली के रेड फोर्ट, रेड फोर्ट की तरफ, ठीक है, याद रखिएगा ये पहली इंसिडेंस थी। सिंपल सी बात है, रेड फोर्ट की तरफ मार्च किए थे। अब पहली इंडिपेंडेंस की वॉर में ये पहला एक्शन था। यहाँ पे कुछ आप लोग, अ, वेरियस फैक्ट्स भी जान सकते हो। पहली बात तो ये जान लीजिए कि नाना साहेब जो थे वो रिवोल्ट किए थे 5 जून अठारह सौ सत्तावन को कानपुर में। देखिए प्रोमिनेंट फिगर्स कहाँ कहाँ से रिवोल्ट किए थे ये पूछता है, इस चीज़ का हमें खासा ख्याल रखना है। इसी तरीके से वुमेन की पार्टिसिपेशन पूछे तो बेगम हजरत महल थी, वो लेट की थी रिवेलियन को अवध से 30 मई अठारह सौ सत्तावन को, डेट याद ना रहे तो भी चलेगा। रिवोल्ट ऑफ रानी झांसी बाई की अगर बात करें तो यहाँ ये की थी अठारह सौ सत्तावन में ही, और ये मर गई थी, मतलब इनको मार्टरडम मिला था, ये शहीद हो गई थी 17 जून अठारह सौ अट्ठावन को, ठीक है। तो यही याद रखना है। हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे। कह रहा है द बंगाली, देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। न्यूज़पेपर हो गया, बुक्स हो गया, ऑथर्स हो गए, काफ़ी ध्यान रखना है आपको ये। अगर मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से अगर आप कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट रख रहे हो एग्जाम को लेके तो फिर क्वेश्चन नंबर 16 पे चलते हैं। कहता है द बंगाली जो थे न्यूज़पेपर वो स्टार्ट किया गया था किन के द्वारा, 1879 में। तो ये स्टार्ट किया गया था सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा, ठीक है, सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा स्टार्ट किया गया था। ये सबसे पॉलिटिकल लीडर थे। और एक बात आपको याद रखना है, ब्रिटिश रूल के समय ये काफ़ी अच्छा इनका, इनका जितना भी काम था ना वो काफ़ी पॉलिटिकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग काम था, ठीक है। इन्होंने पेपर, न्यूज़पेपर को बंगाली को वो फाउंड किया था कब, एटीन नाइन, 1879 में। साथ साथ में इंडियन नेशनल एसोसिएशन किनके साथ मिलके, आनंद मोहन बोस के साथ मिलके, ये इनकी पहली इंडियन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन थी जो 1876 में ये खोले थे, ठीक है। और भी कुछ चीज़ें याद रखते हैं। He is, he is renowned today as pioneer leader of Indian politics. He published an important work and nation in making. याद रखिएगा नेशन इन मेकिंग का भी इनका ही काम था, जो कि बहुत ज़्यादा लोगों ने इनको अप्रिसिएट किया था उस चीज़ के लिए, ठीक है।
और British, the British respected him and referred to him during his last. देखिए याद रखिएगा बनर्जी जो थे वो काफ़ी रिस्पेक्टेड आदमी थे, इन चीज़ का वो ख्याल रखना है, वो भी सुरेंद्र नाथ बनर्जी की बात हो रही है। हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे। कह रहा देखिए एक रिवोल्ट था पागलपंती रिबेलेशन, ठीक है, rebellion. Pagalpanti rebellion was introduced, was indeed a rebellion of, आखिर ये किस, किसका था? तो ये गारोज का था, याद रखिएगा गारोज का। गोंड ट्राइब्स का नहीं था, कोलियाज और भिल्स का नहीं था, बट गारोज का था, ठीक है, इसके याद रखिएगा। पागलपंथी जो है ना वो गारोज का था। एक तरीके से समझिएगा क्वाजी रिलीजियस कम्युनिटी सेक्ट था, मतलब फुल्ली, अ, एक तरीके से रिलीजियस कम्युनिटी नहीं था, लेकिन, अ, क्वाजी था, मतलब एक आप स्लोली मान सकते हो या फिर इसको हाफ या पार्शियली मान सकते हो। और एक, एक चीज़ समझिए, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था करम शाह के द्वारा, कहाँ पे? तो नॉर्थ बंगाल में, ठीक है। जो करम शाह के बेटे थे और उसके सक-, उनके जो सक्सेसर थे टीपू, वो इंस्पायर हुए थे रिलीजियस एंड पॉलिटिकल पर्पज से, और ये रिवोल्यूशन स्टार्ट हुआ था, ठीक है ना, याद रखिएगा। और एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ कि टीपू एंड शाह जो थे ना वो लेड किए थे पीपल को किस चीज़ के लिए, तो इस रिलीजियस राइट्स, अ, जो पीजेंट्स की है बंगाल में उसके लिए, ठीक है। तो ये गारो से रिलेटेड था। अब क्वेश्चन नंबर 18 पे चलते हैं। कह रहा है which one of the following book was translated into English by Sir Charles Wilkins. तो सर चार्ल्स जो विल्किंस थे, हालांकि सर नहीं लगाना है हर जगह, सर, सर लॉर्ड, ये उनकी पिकुलियरिटीज़ हैं। तो चार्ल्स विल्किंस के द्वारा जो बुक्स लिखी गई हैं, कुछ बुक्स को ट्रांसलेट की गई है इंग्लिश में, ठीक है, वो कौन-कौन सी बुक है हमें ये बताना है, ठीक है। तो ये है आपको गीता गोविंदा नहीं, हितो, हितोपदेश को किया गया और गीता को किया गया है। तो हित, याद रखिएगा सर, सर चार्ल्स विल्किंस जो है ना वो हितोपदेश और गीता को हिंदी में, हिंदी से या फिर यहाँ के लैंग्वेज से उसको ट्रांसलेट किए हैं इंग्लिश में। तो ऑप्शन 2 एंड 3 करेक्ट है, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब एक चीज़ और मैं बताता हूँ, चार्ल्स विल्किंस जो थे ना वो फाउंडिंग मेंबर थे एशियाटिक सोसाइटी के, इस चीज़ का ख्याल रख, ख्याल रखना है। और गीता को वो ट्रांसलेट किए थे 1785 में इंग्लिश में, और 1778 में ट्रांसलेट किए थे हितोपदेश को। इस चीज़ का खास ख्याल रखना है। क्वेश्चन नंबर 19 में चलते हैं। कह रहा है which viceroy of India made a Deepavali declaration. देखिए दीपावली डिक्लेरेशन को कौन किया था, तो क्वेश्चन नंबर 19 ये लॉर्ड इरविन किए थे, ठीक है, इरविन याद रखिएगा, लॉर्ड इरविन 1931 आपको याद होना चाहिए, ठीक है। 1926 से 1931 तक रहे थे ये, आप याद रखिएगा। और राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बीच में भी ये थे, इसका हमें खास ध्यान रखना होगा। एक चीज़ और मैं बताता हूँ, दीपावली की बात आई है तो क्वेश्चन नंबर BPSC 67 पे पूछा गया क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण जब जेल से भागे थे नवंबर में, तो उस वक्त कौन सा महोत्सव का की, का, की तैयारी चल रही थी, तो दिवाली के रात वो भागे थे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर 20 पे चलते हैं। कहता है which Urdu news newspaper was started by Lala Lajpat Rai, किनके द्वारा? लाला लाजपत राय के द्वारा। कहाँ पे? लाहौर में 1920 में। कौन सा न्यूज़पेपर स्टार्ट किया गया था? तो ये, ये स्टार्ट किया था वंदे मातरम, ठीक है, याद रखिएगा वंदे मातरम को स्टार्ट किया गया था लाला लाजपत राय के द्वारा, जो कि उर्दू डेली था, ठीक है।
और एक वीकली न्यूज़पेपर को भी किया गया था, उसको कहते हैं द पीपुल, ठीक है। द पीपुल कहाँ से? तो लाहौर से किया गया था, ठीक है, इस चीज़ का ख्याल रखना है। उससे पहले की कुछ हम लोग पब्लिकेशन जान लेते हैं इनकी। यंग इंडिया था जो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में ये किए थे, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन पीपुल नहीं होगा, द पीपुल उनका था, पीपुल नहीं था, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा एक ट्रैप्ड क्वेश्चन है, आप इसको थोड़ा सा बचिएगा। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है who of the following said good government is no substitute for self government. याद रखिएगा, good government is no substitute for self government was said by Swami Dayanand. याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। Dayanand Saraswati was a reformer who believed in in pragmatism, इस चीज़ का ख्याल रखना है। He purged against many rituals of the Hindu religion such as idol worship, caste of birth, animal sacrifice and restriction of women from reading Vedas. तो दयानंद सरस्वती, सरस्वती जो थे ना, जो हिंदूज में जो बहुत सारी जो रिचुअल्स हैं, जो कि नेगेटिव रिचुअल्स हैं ना, रिचुअल्स थी ना, जैसे आई, मतलब अभी भी हैं, बहुत सारी चीज़ तो अभी भी हैं। आइडल वर्शिप्स हो गया, जैसे कास्ट बाय बर्थ, एक ऐसा जो जन्म से कास्ट की बात होती है। पहले क्या होता था, कर्म से कास्ट होता था कि आप जो काम करते हो, आप जिस जैसी हैबिट रखते हो उससे आपकी कास्ट डिसाइड होगी। लेकिन बाद में क्या हुआ, उसको इंट्रोड्यूस किया गया, जो आपका, जो आप बाय बर्थ जो कास्ट इंट्रोड्यूस हुआ ना, उसको वो अपोज करते थे। एनिमल सेक्रीफाइसेस को अपोज किए थे, restrictions of women from reading Vedas, womens Vedas read नहीं कर सकती है, उनसे वो किया था, ठीक है। तो याद रखिएगा, स्वामी दयानंद की बात हो रही है। अब क्वेश्चन नंबर 22 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है, which one of the, which of the following revolutionary was not hanged for Lahore conspiracy. Lahore conspiracy के लिए किनको नहीं हैंग किया गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा वो थे बटुकेश्वर दत्त। एक चीज़ समझते हैं कि लाहौर कंस्पिरेसी में एक स्पेशल ट्रिब्यूनल बनाया गया था, किनके द्वारा, गवर्नर जनरल के द्वारा। कब बना था, तो अक्टूबर 1930 को। कैपिटल पनिशमेंट को इम्पोज किया गया था तीन रिवोल्यूशनरीज पे, याद रखिएगा। इसी में भगत सिंह थे, राजगुरु एंड सुखदेव। भगत सिंह, राजगुरु एंड सुखदेव को मिला था। मार्च 23 1931 को इन तीनों को हैंग कर दिया गया था, मार्च 23 1931 को। और एक और क्वेश्चन यहाँ से निकलता है, जब इनको हैंग किया गया था तो भगत सिंह की उम्र क्या थी, वो थे 21 साल और कुछ दिन का, ठीक है, some days more than 21 year. तो इस चीज़ का ख्याल रखना, ये question previous year question BPSC में पूछा गया है एक बार, ठीक है। और इसी में बटुकेश्वर दत्त को भेज दिया गया था सेल्यूलर जेल में, कहाँ पे, अंडमान कालापानी पनिशमेंट के लिए, ठीक है। तो वहाँ बटुकेश्वर दत्त हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 पे चलते हैं। 23 क्या कह रहा है, who among the following was the first first leader to organise labour movement in India. तो ऐसे कौन से लीडर थे जो लेबर मूवमेंट को स्टार्ट किए थे? तो एक चीज़ याद रखिएगा, देखिए लाला लाजपत राय मत टिक मार दीजिएगा, लाला लाजपत राय ने बहुत सारा काम किया है, ठीक है, लेबर मूवमेंट के लिए। लेकिन यहाँ पे ए I T U C भी उन्होंने खोला है, All India Trade Union Congress, लेकिन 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 एन एम लोखंडे हो गए इनका answer, N M Lokhande is the correct answer, इसका ख्याल रखना है, ठीक है।
नारायण मेघ, मेघजी लोखंडे जो 1848 से लेकर अठारह तक इनकी लाइफ स्पैन थी, ये पायनियर थे लेबर मूवमेंट ऑफ इंडिया के, याद रखिएगा। एन एम लोखंडे इनकी फुल नेम है नारायण मेघजी लोखंडे। और एक चीज़ याद रखिएगा, इनको सिर्फ और सिर्फ इनके लिए भी नहीं और भी बहुत सारे काम के लिए याद किया जाता है। टेक्सटाइल मिल्स में भी इनका बहुत सपोर्ट रहा है, ठीक है। और ये बहुत सारा करेजियस इनिशिएटिव भी लेते थे, किस पे, तो कास्ट सिस्टम पे, कम्युनल इश्यूज में, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है इनके नाम पे एक पोस्टेज स्टाम्प को इंट्रोड्यूस किया है विथ फोटोग्राफ इन 2005, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे, कह रहा है where did Sultan Mohammad Tughlaq transfer his capital from Delhi. तो जो सुल्तान मोहम्मद तुगलक थे वो कहाँ पे ट्रांसफ़र को, कैपिटल को ट्रांसफ़र किए थे, दिल्ली से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 है, ये दौलताबाद किए थे, मैंने आपको बताया ना मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में, दौलताबाद शिफ्ट किए थे, फिर वहाँ जाके फंस गए थे, ठीक है। और ये कब किए थे, 1327 में, आप समझ सकते हैं। इसको दौलताबाद में ले गए थे। दौलताबाद कहाँ है, तो द-, देवागिरी है, और वहीं पे कुतुबाबाद बनाए थे मुबारक खिलजी के साथ। देवागिरी, एक बार एक बात आपको याद रखना है कि इनका जो डिसीजन था वो काफ़ी हैम्पर्ड रहा था हमेशा, अ, एक तरीके से कंफ्यूज स्टेट में करते थे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे, कह रहा है who among the following had not advocated in Indian National Association Red Fort trial in 1945। देखिए जो ट्रायल चला था 1945 का, ठीक है, उनमें इनमें से किसने एडवोकेट एडवोकेसी नहीं किया था इन लोगों का, तो कौन थे वो, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, ये याद याद रखिएगा। तो देखिए बालूभाई देसाई, देखिए कुछ नेम्स हैं, बालूभाई देसाई, डॉक्टर कैलाशनाथ काटजू, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, के एन काटजू, जवाहरलाल नेहरू और असफ अली, ये सब जो थे ना वो एसोसिएटेड थे आईएनए के रेड फोर्ट ट्रायल पे जो 1945 में हुआ था, ठीक है। लेकिन वल्लभ भाई पटेल इंक्लूड नहीं किए गए थे रेड फोर्ट ट्रायल में 1945 में, इस चीज़ का ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 26 पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 पे चल रहे हैं, कह रहा है which steel company has launch India first green steel brand. याद रखिएगा ग्रीन स्टील ब्रांड की बात हो रही है तो ये टाटा ही है, और, और सॉरी टाटा नहीं होगी, इसके कल्याणी ग्रुप होगी, ठीक है, कल्याणी ग्रुप होगी। क्वेश्चन नंबर 27 पे कह रहा है the thermometer, the thermometer which is use to measure 2000 degree Celsius temperature. हमें ऐसा टेम्परेचर के बारे में, थर्मोमीटर के बारे में बताना है जो 2000 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को मेजर करता है, ठीक है। एक चीज़ तो समझ लीजिए, 2000 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो होती है ना वो का बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होती है, तो जहाँ भी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर की बात होगी ना वहाँ कीवर्ड पकड़ना है। पायरो मीन्स होता है बहुत ज़्यादा हीट, तो पायरोमीटर होगा इस टर्म में जहाँ पे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर की बात करेंगे हम, तो हमारा जो थर्मोमीटर होगा वो होगा टोटल रेडिएशन पायरोमीटर, ठीक है। पाय-, पायरोलिसिस एक प्रोसेस है जहाँ बहुत ज़्यादा हीट रिलीज होता है, इस चीज़ का ख्याल रखना है। देखिए साइंस क्या होता है, जनरल साइंस में ना आपको कीवर्ड पे अगर ख्याल है ना तो आप क्वेश्चन को सही करके आओगे, कीवर्ड्स पे ध्यान रखना है। जैसे किसी क्वेश्चन में रिलेटिव पूछ दे, रिलेटिव डेंसिटी हो, रिलेटिव ह्यूमिडिटी हो, तो वहाँ पे उसकी यूनिट नहीं होगी क्योंकि रिलेटिव कह रहा है। तो कुछ कीवर्ड्स हैं उसको हमको कैच करना है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पे।
अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पे। क्वेश्चन नंबर 28 क्या कह रहा है, which country has enacted respect for marriage act legalising same sex marriage. ठीक है, तो एल जी बी टी क्यू जो कम्युनिटी है उनके लिए ये सेम सेक्स के लिए मैरिज को अलाउ किया है, एक्ट को लाया गया है अभी। ठीक है, कौन कौन सी है कंट्री, तो वो कंट्री है यूएसए, जो बाइडन आपने देखे होंगे ना, forty six president of United State of America, और साथ में ही फ्रांस, ये दोनों ने लाया है। सो दो ऑप्शन करेक्ट है, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा E, that is more than one of the above will be the correct answer for this question number 28। <coughs> एक चीज़ और समझ लेते हैं, ये, अ, सेम सेक्स मैरिज वाला जो बात चल रहा है ना वो इंडिया में भी अभी ज़्यादा चल रहा है। ठीक है, तो एक चीज़, अ, हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो मैरिज होता है ना उसमें बहुत ज़्यादा केस होता है कनेक्शंस का, और जो सेम सेक्स, अ, मैरिज की बात है वो कोई इम्बैलेंसेस या कोई डिजीज़ नहीं है, वो बहुत नेचुरल है। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पे। क्वेश्चन नंबर 29 क्या कह रहा है, एक ऐसा लिक्विड है जिसको एक जो गर्म है या ठंडा है, ठीक है, उसको हम लोग बहुत समय तक थर्मोफ्लास्क में रखते हैं, जैसे मिल्टन की बॉटल होती है ना उसमें रखते हैं, ठीक है, थर्मोफ्लास्क में। अब कह रहा है कि वहाँ पे क्या होता है कि कोई भी ना लॉस होता है किसी चीज़ का और ना गेन होता है हीट का या कोल्डनेस का। ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है दो प्रोसेस की वजह से, एक होता है कन्वेक्शन प्रोसेस, एक होता है कंडक्शन प्रोसेस। कन्वेक्शन प्रोसेस मैं आपको समझाता हूँ, रुको। <clears throat> देखिए, जैसे मान लीजिए ये फ्लास्क है, ठीक है, इसमें लिक्विड भर रखी है, तो जैसे मान लीजिए ये एक प-, बाउल है, उसमें पानी भर रखी थी और हम नीचे से उसको हीट कर रहे थे, तो क्या होता है ना, जो मॉलिक्यूलर ट्रांसफर होता है ना हीट का, molecule to molecule, molecule to molecule, नीचे वाला गर्म हो रहा है वो ऊपर जा रहा है उठ के, फिर, फिर ऊपर वाला नीचे आ रहा है ठंडा वाला, फिर वो गर्म हो रहा है ऊपर जा रहा है, इस तरीके से पूरा बॉयल हो जाता है वाटर। तो वो प्रोसेस कहेंगे कन्वेक्शन प्रोसेस, हीट के थ्रू रेडिएशन नहीं, कन्वेक्शन प्रोसेस। ठीक है, यहाँ मॉलिक्यूल्स की मॉलिक्यूल्स टू मॉलिक्यूल्स ट्रांसफर होगा। कंडक्शन की बात करेंगे तो वो टच की वजह से होता है। जैसे मान लीजिए एक रॉड ये है और एक दूसरा रॉड ये है, रॉड ए रॉड बी। अगर रॉड बी की टेम्परेचर ए की टेम्परेचर जो है टी ए ज़्यादा है टी बी से, ठीक है, temperature of rod A is, is greater than temperature of, uh, rod B, तो टेम्परेचर जो होगा ना, जो, जो ट्रांसफर होगा ना, वो ए से बी की तरफ ट्रांसफर हो जाएगा। हमेशा याद रखिएगा, अ, जो भी हॉटनेस और कोल्डनेस होती है ना, वो, वो हायर, हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ मूव करेगी। ठीक है, तो यहाँ पे दोनों प्रोसेस होगा, तो 1 एंड 2 ऑप्शन होगा, तो डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब इसको इरेज करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। <clears throat> चलते नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए 1 एंड 2 है तो हमारा डी आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कहता है which of the following has released social progress index. क्या कौन सा इंडेक्स कह रहा है? सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स की बात कर रहा है। एसपीआई इन इंडिया, नीति आयोग जो थिंक टैंक है इंडिया का वो करता है, नहीं ऐसा नहीं है। यहाँ पे क्या करता है, यहाँ पे करता है बेसिकली ईएसी पीएम। ठीक है, ईएसी पीएम क्या होता है ये हम समझते हैं, ये इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल होता है। ये ये क्या है, इकोनॉमिक इको एडवाइजरी काउंसिल। ठीक है, ये प्राइम मिनिस्टर के अंदर काम करता है और प्राइम मिनिस्टर के इकोनॉमिक, जो भी इकोनॉमिक्स इशूज होंगे ना उस पर, और इकोनॉमिक इशूज जो सोशल से रिलेटेड, सोसाइटी से रिलेटेड होंगे, उन पे ये अपना एक्सप्लेनेशंस और अपना पॉइंट्स रखते हैं, ठीक है। तो ई एस सी पी एम जो होंगे वो सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स को लाते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान हो गया। क्वेश्चन नंबर 31। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टी हो गया, 31 पे चलते हैं। कह रहा है which one of the following types of waves are used in the night vision apparatus. देखिए रात में जो देखने वाले कैमराज होते हैं ना, जो नेवीज यूज करती है या फिर जो मिलिट्री यूज करती है, उसमें कौन सी वेव यूज होती है, याद रखिएगा उसमें इंफ्रारेड वेव यूज होती है, इंफ्रारेड वेव, ठीक है। अब हम लोग कुछ जान लेते हैं इंफ्रारेड वेव के बारे में। ये एक तरीके का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स कहने का मतलब क्या हुआ, या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन कहने का मतलब ये हुआ, ऐसा कोई भी वेव जिसकी जो वेवलेंथ होती है, जिसकी जो स्पीड होती है ना, जिसकी जो ट्रैवलिंग प्रोपगेशन की स्पीड होती है ना, वो स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होती है। That is C, C equals to speed of light, उसके बराबर होती है। उसकी वैल्यू क्या होती है, three into ten to power eight metre per second, ठीक है। <clears throat> तो इस चीज़ के बारे में आपको क्लियरली रखना है। तो नाइट विजन इक्विपमेंट में इनसफिशियंट विजिबिलिटी लाइट होती है, लाइट की होती है, तो उसमें हम लोग इंफ्रारेड वेव यूज करते हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> देखिए ये क्वेश्चन BPSC प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी पूछ रखा है एक बार, तो आपको खासा कंसर्न रहना है ऐसे, ऐसे टॉपिक्स में, बेसिक साइंस में। और मैंने फिजिक्स की प्लेलिस्ट ऑलरेडी डाल रखी है घटना चक्र की, लगभग सारी पढ़ा के आप एक बार देख लो, आपके कंसेप्ट क्लियर कर दूंगा मैं, ठीक है। कह रहा है आप क्वेश्चन नंबर 32 पे चलते हैं। कहता है which Indian vessel is participating in the 50 Cape Town to Rio race 2023। तो इंडियन वेसल होता है, ठीक है, <clears throat> वो कौन सा ऐसा वेसल है जो पार्टिसिपेट कर रहा है 50वें केप टाउन, जहां केप टाउन से लेके जो रियो रेस चल रहा है उसमें 2023 में, ठीक है। ये कर रहा है आपको I N S V Tarini, याद रखिएगा ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, I N S V Tarini, ठीक है। अब देखिए Indian navy's sail boat I N S V Tarini जो है सेल बोट है इंडियन नेवी की, दैट जो कि एक्सपीडिशन में भाग लिया है, कहां से कहां तक सेल करने में, from Cape Town to Rio race 2023 का, ठीक है। <clears throat> अब एक चीज़ याद कर, याद रखिएगा, ये 2 जनवरी 2023 को कंडक्ट कराया गया और यहाँ पे बहुत सारे कल्मिनेटिव वे में बहुत सारे कंट्रीज ने पार्ट लिया था, रियो डी जेनेरियो, ब्राजील और मोस्ट जो भी ट्रांस अटलांटिक ओशन में जो रेसेस होते हैं उसमें ये सबसे ज़्यादा प्रेस्टिजियस रेस है, ये भी इस बात का भी ख्याल रखना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 33 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 क्या कह रहा है, which of the following Indian sites has have been included in the UNESCO tentative list, ठीक है। तो याद रखिएगा ये यूनेस्को लिस्ट की बात नहीं कर रहा है, यूनेस्को के टेंटेटिव लिस्ट की बात कर रहा है, ठीक है। टेंटेटिव लिस्ट का मतलब होता है कि अभी तक इस साइट्स को कंफर्मेशन नहीं मिला है, लेकिन हाँ ये इस लिस्ट के बारे में कंसिडरेशन के लिए भेजा गया है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। तो एक तो समझ लीजिए मोधेरा सन टेम्पल जो गुजरात में है उसको भेजा गया है, साथ में ही वादनगर टाउन जो कहाँ है, जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का होम टाउन है, इस बात का ध्यान रखने का है। दोनों कहाँ पे स्थित है, दोनों है आपको मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट गुजरात में। इस दोनों को ऐड किया गया है tentative list of UNESCO world heritage site में, ठीक है। कहाँ से हमें पता चला ये टेंटेटिव लिस्ट और साइट्स के बारे में, तो ये दोनों के बारे में पता चला हमें यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट पे, ठीक है, और वेबसाइट से। अब आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर 34 देखते हैं, कहता है which type of colloidal solution is expressed in the fog. देखिए फॉग में क्या-क्या मिलके बना होता है। फॉग मतलब क्या होता है, जैसे आप बाहर निकले तो आपको अभी ठंड के समय में धुंध दिखता है, तो उसी फॉग के बारे में कह रहा है। तो ये होता है आपको लिक्विड प्लस गैस। मतलब क्या हुआ, गैस के मॉलिक्यूल्स में कुछ लिक्विड सस्पेंडेड है, उसमें वाटर ड्रॉपलेट सस्पेंडेड है, मतलब उसमें फंसा पड़ा है, उसी को कोलाइडल सॉल्यूशन कहेंगे फॉग की। तो याद रखिएगा, इसको ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से मिस्ट पूछा जाएगा, इसी तरीके से एरोसॉल का पूछा जाएगा, तो हम लोग धीरे धीरे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देख लेंगे इसको, ठीक है। तो सिंपल सा बात है, वाटर वेपर जो कंडेंस्ड होता है एयर में, उसी को वाटर, अ, ड्रॉपलेट्स की इतनी लाइट वेट की होती है, वो उसमें स्ट्रक हो जाता है, तो वहाँ फॉग का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। हम लोग सीधी सी बात समझेंगे, विंटर सीजन की बात करते हैं। विंटर सीजन में ये होता है कि वाटर वेपर जो होता है वो ड्यू पॉइंट पे चला जाता है, जहाँ पे वो जम जाता है। जमने के का मतलब ये हुआ कि ईजिली वो एवोपरेट नहीं होता है और वो एयर में सस्पेंडेड होता है। किस लिए? क्योंकि उसकी वेट कम होती है। तो ये क्वेश्चन नंबर 34 था और हमारा सॉल्यूशन तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो लिक्विड प्लस गैस का होता है, तो सीधी सी बात है लिक्विड इन गैस, आंसर हमारा हो जाएगा सी। हम आगे बढ़ते हैं, <clears throat> क्वेश्चन नंबर 35 की बात करते हैं। कह रहा है which, which among the following is a common salt in detergents. ऐसा कौन सा है जो कॉमन है, कॉमन सॉल्ट है डिटर्जेंट में? तो सीधे से जानते हैं वो सल्फेट होता है। Sulphate is the common salt used in detergent, ठीक है। <clears throat> याद रखना सल्फेट होता है। तो सीधी सी बात है, सोडियम सल्फेट जो होता है ना, यूज किया जाता है as a filler in detergent powder. अच्छा, हम क्यों यूज करते हैं इसको? जो कि इनेबल करता है adjustment of the concentration of the active matters in the detergent as required. तो बस सीधी सी बात है, इसको हम लोग एज ए फिलर यूज करते हैं, सोडियम सल्फेट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 35 था। क्वेश्चन नंबर 36 पे चलते हैं। कह रहा है which of the following metal are not the constituents of German silver. German silver की का कॉन्स्टिट्यूएंट्स कौन कौन नहीं है, ठीक है। तो एक चीज समझते हैं, जर्मन सिल्वर में कौन कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंट है, फिर हम लोग उसको सेपरेट आउट कर लेंगे। तो समझते हैं, जर्मन सिल्वर जो होता है, देखिए नाम तो है सिल्वर, लेकिन उसमें सिल्वर नहीं होता, ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है। तो जर्मन, जर्मन, जर्मन सिल्वर में कौन कौन सा होता है समझते हैं। कॉपर होता है, जिंक और निकल। तो समझते हैं कॉपर होता है प्लस जेडन होता है प्लस निकल होता है, इसका ख्याल रखिएगा। नाम कहने को सिल्वर है लेकिन सिल्वर इसमें कंपोनेंट नहीं होता है। सी यू, जेड एन और निकल होता है। अगर हम इसकी प्रोपोर्शन की बात करें तो नॉर्मली ये 60% सी यू लेते हैं हम लोग और 20% कॉपर लेते हैं, ट्वें-, 60%, अ, कॉपर लिए, 20% निकल लिए और बचा 20% रेस्ट जो होगा वो जिंक लेते हैं। तो याद रखिए कॉपर, जिंक और निकल का कॉम्बिनेशन होता है। तो इसमें कौन सा कॉम्बिनेशन है जो नहीं होता है, तो वो होता है सिल्वर। तो इसको लेके आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 37 पे। कह रहा है which element behaves, which element behaves chemically both as metal as, as well as non metal. तो सीधी सी बात है, ये, ये एलिमेंट है बोरोन। बोरोन जो है ना वो metal as well as non metal की तरह बिहेव करता है, ठीक है, इसका ख्याल रखना है। कुछ एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जो केमिकली बोथ मेटल और नॉन मेटल की तरह बिहेव करते हैं, इसको हम लोग मेटलॉइड कहते हैं। कुछ ऐसे मेटल्स जो मेटल और नॉन मेटल की तरह दोनों की तरह बिहेव करते हैं उसको हम लोग मेटलॉइड्स कहते हैं, ठीक है।
तो टोटल एट है जो इस तरीके के, के बिहेवियर को शो करता है, ठीक है। कुछ इसमें से ऐसे हैं जो बोरोन्स हो गया, सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम, एंटीमनी हो गया, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा ये जो एलिमेंट्स हैं जो मेटलॉइड्स बनते हैं ना, वो डोपिंग किया जाता है सेमीकंडक्टर में, उसके बाद बनते हैं। इनकी फॉर्मेशन डोप, डोपिंग कहने का मतलब हुआ कुछ उसमें चार्जेस को, इलेक्ट्रॉन को मिक्स करने पे किसी, किसी मटेरियल में, या फिर किसी एन चैन, एन टाइप को मिलाएंगे पी टाइप में, पी टाइप सेमीकंडक्टर को एन टाइप में, तो उससे जो, जो डोपिंग होती है ना, उससे हमें कंडक्टिविटी बढ़ती है, उससे फॉर्मेशन होता है इनका, ठीक है। अब एक चीज़ और याद रख लेते हैं, कुछ ऐसे मेटल्स होते हैं जो मेटल्स और नॉन मेटल्स दोनों नहीं होते हैं, या, या तो वो नोबेल होंगे, नोबल गैस या इनर्ट गैस होंगे, ठीक है। <clears throat> अब हम लोग चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे, जो कि बायोलॉजी से पूछा गया क्वेश्चन है। कह रहा है which among the following disease is known as pink eye. Pink eye, आ, कौन सी ऐसी डिजीज को पिंक आई कहेंगे? तो सीधी सी बात है, इसको कहते हैं कंजुक, कंजुक्टिवाइटिस, ठीक है, कंजुक्टिविस्ट। अब मुझे थोड़ा पढ़ने में से दिक्कत हो रहा है, लेकिन हाँ यह है कंजुन सिटिविस, तो याद रखिएगा। वैसे मुझे याद है और याद भी रहना चाहिए। मायोपिया, प्रेसबायोपिया, एस्टिग्मेटिज्म, ये सारा क्या है, आई के फोकल लेंथ का डिजीज है, सीधी सीधी सी बात है। अच्छा, इस डिजीज में, अ, क्या होता है, इसमें क्या होता है, इरिटेशन होता है, आंखों में जलन होता है, और साथ साथ में ये वाइट पार्ट, अ, जो होता है ना उसका, आई बॉल का, उसमें ज़्यादा इफेक्ट होता है इसका, ठीक है। और इसका कारण क्या है ये होने का, तो ये होता है एक तरीके का एलर्जी होता है जो बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, थर्टी एट ये था। मायोपिया का मतलब होता है नियर साइटेडनेस, ठीक है। नियर साइटेडनेस मतलब इसमें आप नज़दीक की देख पाओगे, दूर की नहीं देख पाओगे, ठीक है। इसी तरीके से एस्टिग्मेटिज्म और प्रेसबायोपिया है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। Question number thirty nine क्या कह रहा है, which Asian country has announced तीन सौ बीस billion plan for military buildup for next पाँच ईयर। तो तीन सौ बीस बिलियन डॉलर का प्लान बनाया गया है नेक्स्ट पाँच साल के लिए, किस चीज़ के लिए, तो, तो मिलिट्री बिल्डअप के लिए। और ये कंट्री एशिया में है, तो ऐसी कौन सी कंट्री है, तो वो कंट्री है जापान, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे, कह रहा है to digest protein which of the enzyme is present in pancreatic juice. तो ह्यूमन बॉडी में पैनक्रिएटिक जूस में ऐसी कौन सी एंजाइम प्रेजेंट होती है जो डाइजेस्टिव प्रोटीन, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में हेल्प करती है, ठीक है। तो वो एंजाइम कौन सी है, वो एंजाइम है आपको ट्राइप्सिन, याद रखिएगा वो एंजाइम है ट्राइप्सिन, ठीक है। इसके बारे में समझ लेते हैं, सीधी सी बात है, ट्राइप्सिन है तो डाइजेस्ट, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में हेल्प करती है, ठीक है। और क्या होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में ट्राइप्सिन क्या करता है, ब्रेक डाउन करता है प्रोटीन्स को, साथ साथ में प्रोसेस ऑफ डाइजेशन को ज़्यादा हेल्प करता है, डाइजेस्टिव प्रोसेस में हेल्प करता है, ठीक है। और एक चीज़ और हम समझते हैं, इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं, इसको कहते हैं प्रोटियो, प्रोटियोलाइटिक एंजाइम, और इसी, इसी को और एक नाम से जानते हैं, इसको हम लोग कहते हैं प्रोटी-, प्रोटीनेज। प्रोटीनेज का मतलब ही हुआ ए एस ई ए जहां आ रहा है उसको एंजाइम से रेफर करते हैं, और यहाँ पे उसका नाम ट्राइप्सिन है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं <clears throat> क्वेश्चन फोर्टी वन पे, कह रहा है blue green algae are chiefly used as a bio fertiliser in the crop of. देखिए ब्लू ग्रीन अलगी क्या होता है, एक तरीके का एल्गी है जो यूज़ करते हैं बायो फर्टिलाइजर में, किस क्रॉप में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये यूज़ करते हैं हम लोग पैडी के खेत में, ठीक है, इसका ये समझते हैं। और ब्लू ग्रीन ग्रीन एल्गी का एक और नाम है, इसको हम साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं। साइनोबैक्टीरिया भी एक तरीके का बायो फर्टिलाइजर है, ठीक है, जो हमको हेल्प करता है किस चीज़ में, तो फिक्सेटिंग नाइट्रोजन, जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है उसको सॉइल में प्रेजेंट कराने। जैसे मान लीजिए कोई एक सॉइल है, सॉइल लैंड है जो कि डिफिशियंट है नाइट्रोजन के, तो समझिए जैसे कुछ प्लांट्स होते हैं जो नाइट्रोजन खुद से बना लेते हैं, जैसे पीचर्स प्लांट हो गए जो जैसे इंसेक्ट्स को खाएं और उनको, उनको इंसेक्ट को खाने के बाद वो नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर लेते हैं अपने आप को जो उनका रिक्वायरमेंट है। लेकिन कुछ प्लांट्स होते हैं जिनमें डिफिशियंसी हो जाती है, उनको पूरा करने के लिए हम लोग ब्लू ग्रीन अलगी और साइनोबैक्टीरिया का यूज़ करते हैं, यहाँ पे पैडी क्रॉप में यूज़ करेंगे, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 42 पे। कहता है which of the following nutritional element, ऐसा कौन सा न्यूट्रिशनल एलिमेंट है जो कि इसेंशियल नहीं होता है किस चीज़ के फॉर्मेशन में, formation and strengthening of bones and teeth. तो हम लोग अगर अपनी दांतों की बात करें और हड्डियों की बात करें तो ऐसा कौन सा चीज़ है जो जरूरत नहीं होता है। देखिए आपको एक चीज़ तो समझना है, फ्लोरीन तो होता है hundred percent, fluorine strength, calcium bone तो कैल्शियम से बना होता है तो सबको पता है, ठीक है। फॉस्फोरस भी होता है, आयोडीन नहीं होता है, इस बात का ख्याल रखना, आयोडीन नहीं होता है। तो क्या क्या होता है, calcium, phosphorus and fluorine are essential element for the formation and strengthening of bones and teeth, ठीक है। अगर इसमें से किसी भी एक चीज़ का डिफिशियंसी होता है तो बोन से रिलेटेड डिजीज होता है। आयोडीन जो होता है वो थायराइड ग्लैंड की ग्लैंड के लिए होता है, याद रखिए टाटा साल्ट में भी आयोडीन होता है, सॉल्ट में भी आयोडीन होता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। और हम आगे बढ़ते हैं <clears throat> क्वेश्चन नंबर 43 पे। क्वेश्चन नंबर 43 क्या कह रहा है, production of which one of the following is a function of the liver. अब देखिए लीवर की प्रोडक्शन, लीवर में ऐसा क्या चीज़ प्रोड्यूस होता है, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड तो नहीं होगा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होगा तो आपका जो लीवर है वो खराब हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। म्यूकस हमारे, हमारे माउथ में होता है, म्यूकस जो हम जो प्रोवाइड करता है एक तरीके से वाटर को, जो हम फूड खा रहे हैं उसको स्लिपरी स्लोप प्रोवाइड करता है और उसमें सलाई, सलाइवा को मिक्स करते हैं हम लोग, ठीक है, तो वो भी नहीं होता है। हाँ, तो एक चीज़ हम समझ लीजिए, यूरिया, यूरिया को वो करता है, यूरिन को वो प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो लीवर, और एक चीज़ और हम लीवर के बारे में जान लेते हैं, ये लार्जेस्ट ग्लैंड होता है ह्यूमन बॉडी का। ये लोकेटेड कहाँ पे है, abdominal cavity just below the diaphragm and two lobes, याद रखिएगा diaphragm and two lobes and abdominal cavity के नीचे होता है। साथ साथ में ये सबसे इंपॉर्टेंट है डाइजेस्टिव ऑर्गन्स हमारे बॉडी में, इसका मेन फंक्शन होता है प्रोडक्शन ऑफ बाइल, याद रखिएगा इसका मेन फंक्शन होता है production of bile, storage of fat and conversion of harmful ammonia to urea. इसलिए कहते हैं लीवर खराब हो गया आपको तो यूरिया मिक्सअप हो जाएगा, ठीक है, यूरिया का इशू हो जाएगा, हार्मफुल कन्वर्सन नहीं हो पाएगा तो वो पॉइजन बनाएगा हमारे बॉडी में, ठीक है। बाइल्स का फॉर्मेशन कम होगा, फैट का स्टोरेज कम होगा, बॉडी में फैट का स्टोरेज इधर उधर होने लगेगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, तो इसका आंसर हो गया यूरिया। अब आप क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 क्या कह रहा है, apples have a special value for heart patients because they are rich source of. अब किस चीज़ का रिच सोर्स है ये हम लोग समझते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है apple have special value for heart patients, जिनका हार्ट का दिक्कत है ना उनके लिए एप्पल जो है वो काफ़ी रिच सोर्स होता है किस चीज़ में। तो देखिए एप्पल जो होता है ना वो रिच सोर्स होता है सिर्फ पोटासियम के, तो पोटासियम इसमें भी है, पोटासियम यहाँ भी है और पोटासियम यहाँ भी है, तो सिर्फ और सिर्फ पोटासियम का रिच कंपोनेंट है, तो ऑप्शन ई हो जाएगा, that is none of the above. क्यों नन हम क्यों नन टिक लगा रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे पोटासियम के साथ फास्फोरस दे रखा है, यहाँ पोटासियम के, के साथ सोडियम दे रखा है, पोटासियम के साथ जिंक दे रखा है। लेकिन रिचेस्ट सोर्स और रिच सोर्स की बात करें तो हार्ट पेशेंट्स के लिए सबसे ज़्यादा जो एप्पल का, अ, वो फायदेमंद होता है उसमें फास्फोरस सबसे अच्छा, पोटासियम सबसे अच्छा कंपोनेंट होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक चीज़ और समझते हैं कि हार्ट का जो रिदम होता है ना, लब डब लब डब साउंड करता है हार्ट, ठीक है, अ, तो ये मसल सेक्शन के थ्रू होता है, इस बात का ख्याल रखना है। और एप्पल जो ट्री होता है ना वो पोटासियम को एब्जॉर्ब करता है सबसे ज़्यादा अमाउंट में किसी और न्यूट्रिएंट्स के रेस्पेक्ट में, ठीक है, तो इसीलिए पोटासियम इसका, इसीलिए पोटासियम जो होता है वो एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। और एप्पल जो होता है हमारे लिए स्किन के लिए, फेस के लिए, हार्ट के लिए, मेनली हार्ट के लिए काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि उसमें पोटासियम होता है। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 45 पे। कह रहा है riboflavin deficiency causes which of the following disease. तो राइबोफ्लेविन जो होता है वो जो डिफिशियंसी होता है उसमें किस तरीके की डिजीज होती है, तो उसमें डिजीज होता है स्किन डिसऑर्डर का, ठीक है। हम लोग इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। राइबोफ्लेविन का बेसिकली जो केमिकल नेम होता है ना, जो ये होता है B two, B two is known as riboflavin, इस विटामिन बी टू हुआ, ठीक है। इसकी डिफिशियंसी क्या होता है, एंटी बायोफ्लेवोनाइसिस एक नाम की एक बीमारी होती है, वो होता है, जो कि होता है स्किन डिसऑर्डर। हाइपरमिया भी कह सकते हैं, जहाँ पे एक्सेस ब्लड क्लॉटिंग हो सकता है। इडेमा भी हो सकता है, माउथ एंड थ्रोट पे भी आपको इचीनेस और रेड स्पॉट्स दिखेंगे। एंगुलर स्टोमेटिस भी हो सकता है, जिससे हम लोग को कॉर्नर्स ऑफ माउथ में लेसन्स दिखेंगे, ठीक है। तो समझिए सिर्फ इतनी बात है, रिबोफ्लेविन जो है जिसको विटामिन बी टू से हम लोग कंपेयर करते हैं, जिसकी जो नेम होती है केमिकल नेम, और जो इसकी डिफिशियंसी हमें स्किन डिसऑर्डर देती है, ठीक है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 46 पे। कह रहा है thirty cross thirty target is associated with which of the following convention और बॉडी, ठीक है। याद रखिए तीस क्रॉस तीस जो है वो टारगेट किससे एसोसिएटेड है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत पॉपुलर सा है और पूछ सकता है बार बार। तो ये है आपको सीबीडी से। अब इसके बारे में हम लोग जानते हैं। देखिए एक था Kunming Montreal global biodiversity framework, कहाँ पे हुआ था? मॉन्ट्रियल में हुआ था। Quebec Canada delegates committed, committed to protecting 30% of land and 30% of coastal and marine areas by 2030। याद रखिएगा 30% ऑफ लैंड, 30% ऑफ मैराइन लैंड, इसको 2030 तक हमको प्रिपेयर करना है, इसको बचाना है, ठीक है, सीबीडी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं।
क्यूबेस कनाडा डेलीगेट्स। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 47 पे, कह रहा है India's longest escape tunnel has been completed in which state. देखिए एस्केप टनल इंडिया का सबसे ज़्यादा लॉन्गेस्ट जो बना है ना वो जम्मू एंड कश्मीर में बना है, ठीक है। ये क्या है, तो Indian Railways recently completed tunnel on the, कितने का है ये, 111 किलोमीटर का है, under construction Banihal Katra section of the Udhampur Srinagar Baramulla rail link. ये तो आपको याद रखना ही है, क्या, उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक, ठीक है। कितने किलोमीटर का है, तो 111 किलोमीटर का है, ठीक है। किस प्रोजेक्ट से रिलेटेड है, उधमपुर उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक, याद रखना है। जम्मू एंड कश्मीर का सबसे ज़्यादा है। और एक चीज़ और याद रखना है हमको कि 12.89 किलोमीटर टनल जो है वो अब तक का लॉन्गेस्ट एस्केप टनल है इंडिया का। जो टनल बनाया गया है ना वो 111 kilometre under construction Banihal Katra section जो बन रहा है ना Udhampur Srinagar Baramulla rail link project के अंदर जम्मू एंड कश्मीर में है, वो टनल की, की लेंथ है 12.89 किलोमीटर, आपको ये याद रखना है, 12.89 किलोमीटर है। और ये कहाँ पे है, जम्मू एंड कश्मीर में, और यही लॉन्गेस्ट एस्केप टनल है, तो याद रखिएगा जम्मू एंड कश्मीर और 12.89 किलोमीटर है। और किस प्रोजेक्ट के अंदर बन रही है ये, तो Udhampur Baramulla Srinagar Baramulla rail, rail link के थ्रू, ठीक है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 48 पे, कह रहा है कि प्लांट जो रॉक्स पे ग्रो करते हैं उनको क्या कहते हैं, उनको कहेंगे लिथोफाइट्स। याद रखिएगा जो प्लांट्स जो होते हैं वो रॉक्स पे ग्रो करेंगे उनको कहेंगे लिथोफाइट्स, ठीक है। सीधी सी बात है। आ, एक चीज़ और समझते हैं कि जो प्लांट रॉक्स पे ग्रो करते हैं ना उनकी जो एपी सेंटर होते हैं ना, वो एपिथेलिटिक प्लांट्स उनकी मेन बेस होती है, इस चीज़ का ख्याल रखना है हमको, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और ये समझते हैं लिथोफाइट्स जो होते हैं, जो, जो प्लांट्स जो रॉक्स पे ग्रो करते हैं वो क्या खाते हैं, तो ये न्यूट्रिएंट्स लेते हैं रेन वाटर से, रेन वाटर के कारण जो आसपास सड़ी गली चीज़ें होती है उनसे और डेड टिश्यूज से, ठीक है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पे, कह रहा है site of gaseous exchange. Lungs में जो गैसियस एक्सचेंज होता है ना उसमें ऐसे ऐसे फिंगर टाइप के एल्वियोलाई बने होते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे फिंगर टाइप का ग्रेप्स टाइप का लगेगा आपको, ठीक है। तो ये होता कहाँ है, तो एल्वियोलाई में होता है। Option A is the correct answer. Question 50 पे चलते हैं। 50 क्या कह रहा है, which of the following is not the correct match. इसमें से कौन ऐसा है जो करेक्ट मैच नहीं है, ठीक है। तो देखते हैं, हर्बीवोर्स जो होते हैं करेक्ट मैच नहीं है वो पूछ रहा है, ठीक है। तो देखते हैं, पहले हम लोग हर्बीवोर्स देखते हैं, सेकेंडरी कंज्यूमर, तो ये नहीं होता है, इसको हम लोग अभी साइड में रखते हैं, आगे देखते हैं। सेप्रोफाइट्स जो होते हैं ना वो डिकम्पोजर्स होते हैं, बिल्कुल सेप्रोफाइट्स डिकम्पोजर्स होते हैं। पैरासाइट्स क्या होते हैं, किसी भी अपने होस्ट के बॉडी में रहेंगे, होस्ट के बॉडी में खाना भी खाएंगे और उनको हार्म भी पहुंचाएंगे, ठीक है। तो ये जो होते हैं कंज्यूमर्स, कंज्यूमर्स होते हैं, बिल्कुल कंज्यूम करते हैं हमारे, मान लीजिए पैरासाइट्स हमारे बॉडी में हैं, वहाँ से फूड भी खा रहे हैं और हमें हार्म भी कर रहे हैं, उसी को पैरासाइट्स कहते हैं। ऑटोट्रॉप्स होते हैं जो कि प्रोड्यूस करते हैं, प्लांट्स होते हैं, वो खुद का खाना खुद बनाते हैं, तो प्रोड्यूसर हो गया। तो डी सही है, सी सही है, बी सही है। हर्बीवोर्स जो होते हैं ना ये गलत है। अब ये कैसे गलत है ये हम लोग देखते हैं। ये प्राइमरी कंज्यूमर्स होते हैं, बिल्कुल ये सेकेंडरी नहीं होते, हर्बीवोर्स जो होते हैं वो प्राइमरी कंज्यूमर होते हैं। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर है, क्योंकि यहाँ पे ये पूछ रहा है कि कौन सा ऑप्शन है जो करेक्ट नहीं मैच है, ठीक है। हर्बीवोर्स के बारे में ज़्यादा पढ़ाना की तो जरूरत है नहीं। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 51 पे। 51 क्या कह रहा है, अब देखिए कह रहा है which of the following is not a sexually transmitted disease. इनमें से कौन ऐसा डिजीज है जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड नहीं है? एड्स है, बिल्कुल है, एक्वायर इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। ये क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा है, एड्स की full form acquire immuno deficiency syndrome, और ये होती है एचआईवी वायरस, ठीक है, की वजह से। अब देखिए गोनोरिया ये भी है, ये भी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है। ट्राइकोमोनास एंड सिफिलिस, ये चारों की चारों डिजीज जो है ना वो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड है। इसमें से नॉट पूछा है तो नन हो जाएगा, नन ऑफ the above, तो ऑप्शन ई हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 52 पे, कह रहा है which hormone secreted by the pituitary gland is also known as milk producer hormone, ठीक है। ऐसा कौन सा हार्मोन है जो milk producer, milk producer hormone भी होता है, तो वो होता है एलटीएच हार्मोन को हम लोग कहते हैं मिल्क प्रोड्यूसर हार्मोन, ठीक है। अब देखिए बहुत सारे ऐसे हार्मोन्स होते हैं जो पिट्यूटरी ग्लैंड से सिक्रेट करते हैं, ठीक है, जिसमें से एलटीएच हार्मोन जो होता है ना उसको लैक्टोजेनिक हार्मोन भी कहते हैं, ठीक है, लैक्टोजेनिक हार्मोन कहेंगे। और इसी को मिल्क, देखिए लैक्टोज, लैक्टोज का वर्ड होता है ना, लैक्टोज का मतलब होता है मिल्क, कहीं पे कीवर्ड में लैक्टोज दिखा तो तुरंत मिल्क मार के आगे बढ़ना है, ठीक है। तो लैक्टोजेनिक हार्मोन होते हैं और ये मिल्क प्रोड्यूसिंग हार्मोन भी कहते हैं। इसका मेन फंक्शन क्या होता है, मिल्क के सेक्रेशन जो ब्रेस्ट में होता है बेबीज के लिए, उसको प्रोड्यूस करना, ठीक है। और एक तरीके से जान लीजिए एलएच जो हार्मोन होता है ना ये मेल हार्मोन है, एलएच मेल हार्मोन है, एलटीएच बीच में टी लगा दीजिए वो फीमेल हार्मोन हो जाएगा मिल्क प्रोड्यूशन के लिए, ठीक है। तो याद रखिए। क्वेश्चन नंबर 53 पे चलते हैं। अब देखते हैं which of the following is the major constituent of clove oil, ठीक है। क्लोव ऑयल का मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होता है, क्लोव, ठीक है। तो इसका क्या होता है, eugenol, methanol, benzaldehyde, benzaldehyde and methanol. तो बिल्कुल इसका सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है, यूगेनॉल हो जाएगा। यूगेनॉल इसलिए होगा, मिथेनॉल बिल्कुल नहीं होगा, बेंजल्डिहाइड और मिथेनॉल बिल्कुल नहीं होगा, ये सब अल्कोहल के लिए होता है, ठीक है। यूगेनॉल जो होगा वो क्लोव ऑयल में यूज होता है, क्लोव ऑयल का कंपोनेंट होता है, ठीक है। बेसिक समझ लेते हैं कि मेजर कंपोनेंट क्लोव ऑयल का यूगेनॉल है। इसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, केमिकल फॉर्मूला एक बार हम लोग देख लेते हैं, अगर मान लो एग्जाम में वैसे आएगा तो नहीं, फिर भी समझते हैं। ये होता है C ten H twelve O two, इसी को कहते हैं यूगेनॉल, ठीक है। और ये क्लोव ऑयल का कंपोनेंट होता है। याद रखिएगा क्लोव जो होता है ना ये बड होता है फ्लावर का, ये भी क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा जा चुका है, ठीक है। जिस तरीके से अगर हम लोग बात करें क्लोव की, तो क्लोव जो होता है वो बड होता है किसी फ्लावर का, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 54 पे, देखते हैं क्या कह रहा है। 54 कह रहा है which of the following bacteria does not live freely in the soil. ऐसी कौन सी बैक्टीरिया है जो फ्रीली नहीं रहती है सॉइल पे, ठीक है। तो ये है राइजोबियम। राइजोबियम बैक्टीरिया मैं आपको बताऊंगा पल्सेस में ये सब में देखी जाती है। ये नाइट्रोजन को फिक्स करती है। ये बैक्टीरिया जो होती है वो नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया है। सॉइल में अगर किसी प्लांट को नाइट्रोजन की, की जरूरत है और सॉइल में अगर नाइट्रोजन की डिफिशियंसी है तो राइजोबियम बैक्टीरिया क्या करती है, राइजोबियम उसको प्रोवाइड करती है नाइट्रोजन से, ठीक है। हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। स्पेसीज ऑफ बैक्टीरिया कौन कौन होता है, तो होता है एजेटोबैक्टीरिया, एजरलोस्फेरलम एंड क्लॉस्ट्रीडियम, ठीक है, ये तीनों है। Freely inhabited the soil and fix nitrogen in the air between soil particle, ठीक है, बिल्कुल करती है। स्पेसीज ऑफ बैक्टीरिया क्या है? राइजोबियम एंड राइजोबियम जो होता है ना वो ल-, वो कहाँ रहता है? रूट्स में रहता है, पेड़ के रूट्स में रहता है। कौन से पेड़ के? तो इनका एक और एक स्पेसिफाइड चीज़ है, लेग्यूमस प्लांट जो होता है ना, दाल की, दाल में रहेगा, या फिर जो ऐसे दाने वाले सब्जी होते हैं, दाल हो गया, सोयाबीन हो गया, उसमें ये पाया जाता है। ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करता है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पे, क्या कह रहा है? कह रहा है which of the following element is not helpful in the formation of RBC, red blood cell, ठीक है। आरबीसी के फॉर्मेशन में कौन सा ऐसा है जो हेल्प नहीं करता है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर 55 है। तो देखिए फॉलिक एसिड हेल्प करता है, बिल्कुल करता है, ठीक है। आयरन भी करता है, आरबीसी रेड ब्लड सेल, हम लोग आयरन, अ, वुमेन, वुमेन में जो ब्लड की डिफिशियंसी होती है तो हम लोग आयरन की कमी बताते हैं, अनीमिया भी हो जाती है वुमेन्स को मोस्टली, ठीक है। प्रोटीन भी करता है, तो ऑप्शन हो जाएगा हमारा आंसर सॉल्ट हो जाएगा। सॉल्ट जो है वो हेल्पफुल नहीं होता है फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी में, ठीक है। सॉल्ट तो हमें हार्ट डिजीज भी देता है, याद रखिएगा। ब्लड के पंपिंग को बढ़ा दिया, कहीं पे ब्लॉक कर दिया तो हार्ट फेलियर्स का भी रेट हो जाता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, एक चीज़ और समझते हैं, आरबीसी का जो लाइफ स्पैन होता है 20 से 120 डेज होता है। अब देखिए आरबीसी के फॉर्मेशन में हम कहाँ पे होती है, प्रोडक्शन होता है बोन मैरो में, प्रोडक्शन होता है आरबीसी का, रेड ब्लड सेल का बोन मैरो में। और एक चीज़ समझिए, इसके फॉर्मुलेशंस में कौन-कौन कंपोनेंट्स होते हैं, वो होते हैं proteins, irons, vitamin B twelve. B twelve को हम लोग कोबालामाइन भी कहते हैं। फोलिक एसिड, इसकी लाइफ स्पैन होती है 20 से लेकर 120 दिन। और इस, इसकी जो डेथ होती है ना वो लीवर एंड स्प्लीन में होता है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आरबीसी डेथ कहाँ होता है, या तो लीवर हो सकता है या स्प्लीन हो सकता है। अब देखिए लीवर कहाँ पे होगा, स्प्लीन कहाँ पे होगा। देखिए बच्चे जो होते हैं ना, जो यंग वंस होते हैं, उनका लीवर में आरबीसी डेथ करता है, ठीक है। लेकिन यंग वंस जो होते हैं, जो हम लोग एडल्ट हो गए, उनकी स्प्लीन में डेथ करता है आरबीसी, याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। और वैसी माँ जब बच्चे प्लासेंटा पे चिपके होते हैं ना, तब भी लीवर में ही होता है उसका, ये बात याद रखिएगा। तो ये बेसिक सा एक क्लीचे पॉइंट है, आप इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 55, इसको स्टार मार के स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, ठीक है। अब 56 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। कह रहा है which state has become the first one in the country to provide 1% reservation for the transgenders community. तो बहुत इजी क्वेश्चन है ये, आम, ये जो है ये कर्नाटका गवर्नमेंट के द्वारा किया गया। 1% रिजर्वेशन दिया गया ट्रांसजेंडर्स के लिए सारे गवर्नमेंट सर्विसेज में। तो ये काफ़ी अच्छा मूव है, काफ़ी प्रोमोटिंग मूव है। देखिए हमारे कम्युनिटी में मेल फीमेल तो काफ़ी ज़्यादा उनको इज्जत है, काफ़ी रिस्पेक्ट है। वुमेन्स का पहले कम था, वो भी धीरे धीरे अब इक्विफाई हो रहा है, हालांकि 100% नहीं हुआ है, टाइम लगेगा लेकिन होगा। लेकिन हम लोग कभी भी थर्ड जेंडर की बात ही नहीं करते। पब्लिक प्लेस पे भी जाते हैं तो आपको देखते होंगे male female, where is what, what about trans, transgenders, उनके लिए कोई बाथरूम इवन वॉशरूम का कुछ नहीं, कुछ भी फॉर्मेशन नहीं करते, इवन सीट्स के लिए भी नहीं हम लोग सोचते हैं। तो याद रखिएगा ट्रांसजेंडर्स को ऊपर लाना बहुत जरूरी है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 57 पे चलते हैं, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है राजा मिर्चा, जिसको किंग चिली भी कहा जाता है, ये एक्सपोर्ट किया गया है पहली बार लंदन। ये किस स्टेट से बिलोंग करता है, ठीक है, तो ये बिलोंग करता है आपको नागालैंड से। नागालैंड आपको याद होना चाहिए, यहाँ पे हॉर्नबिल फेस्टिवल मनती है। एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, हॉर्नबिल फेस्टिवल मनती तो है, लेकिन हॉर्नबिल यहाँ की आ, स्टेट बर्ड नहीं है, ये चीज़ याद रखिएगा। हॉर्नबिल जो है वो केरल की स्टेट बर्ड है, ठीक है, इस बात का ख्याल रखना है आपको, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 58 पे। क्वेश्चन नंबर 58 क्या कह रहा है, कहता है who among the following has become the India seventy fifth grand master. पचहत्तरवें इंडिया के पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं, तो ये है आपको वी प्रणव जी बने हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन 59 कह रहा है वज्र प्रहार 2022, वज्र प्रहार 2022 जो है वो डिफेंस एक्सरसाइज किसके किसमें, इंडिया और किसके बीच में है, तो ये यूएसए के बीच में है। इंडिया और यूएसए के बीच में वज्र प्रहार है, ठीक है। आप ऐसे ट्रिक बना के याद रख सकते हो। वैसे भी यूएसए वाले बहुत वज्र प्रहार करते हैं इंडिया पे, जब देखो सेंसर सेंसन लगा दिए, जब देखो एक्सपोर्ट इंपोर्ट में रोक राक कर दिए, ठीक है। और एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो वज्र प्रहार 2022 जो हुआ है वो तेरहवां एडिशन है, इंडिया यूएस का ज्वाइंट स्पेशल फोर्सेस एक्सरसाइज है, ठीक है। और ये कहाँ पे कैरी आउट किया गया, ये किया गया बकलोह में, हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। और एक चीज़ और समझते हैं हम लोग, ये एयरबो एयरबोर्न जो ऑपरेशंस होते हैं वो किया जाता है स्पेशल फोर्सेस के द्वारा, साथ साथ में ऑल्टरनेटिवली इसको होस्ट किया जाता है एक दूसरे कंट्रीज़ के बीच में, ठीक है। बारहवां जो इसका एडिशन था, अभी तो तेरहवां एडिशन हुआ, बारहवां एडिशन इसको कंडक्ट किया गया वॉशिंगटन में, यूएसए में 2021 में, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में किया गया 2022 में कुछ, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 60 पे चलते हैं। कहता है India first certified organic fruit kiwi launched by which state. देखिए पहला इंडिया का सर्टिफाइड ऑर्गेनिक फ्रूट जो है, जो जो कीवी है, उसको कौन से स्टेट ने लॉन्च किया है, तो ये कौन सा स्टेट है, तो ये है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश को याद रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश काफ़ी है, लैंड ऑफ राइजिंग सन भी कहते हैं इंडिया के लिए। रेड पांडाज यहाँ पे मिलते हैं, इस बात का ख्याल रखिएगा। इंडिया में एकमात्र ऐसी जगह है जहाँ रेड पांडा मिलते हैं, अरुणाचल प्रदेश, जहाँ पे सन सबसे पहले राइज करती है। दूसरा चीज़ है कोई गाँव है वहाँ पे, और अरुणाचल प्रदेश जो है वो इंडिया का सबसे ईस्ट मोस्ट पार्ट है, इंडिया का सबसे ज़्यादा ईस्ट मोस्ट पार्ट है। किबितू एक गांव है वहाँ पे मिल, उसी गांव में वो इंडिया का सबसे ईस्ट मोस्ट पॉइंट है वो। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है, कहता है terylene is prepared by the reaction of tetra terephthalic acid and which of the following, terephthalic and which of the following, तो ये होता है एथिलीन ग्लाइकॉल। याद रखिएगा एथिलीन ग्लाइकॉल को जब टेट्रापैथलिक एसिड के साथ अगर हम रिएक्ट कराते हैं ना तो हमारा फॉर्म करता है टेर-, टेरालिन। ये क्या है आपको याद रखना है एक चीज़, ये आपको पॉलीमर है, ठीक है। तो nylon 66, rayon and terylene are the main type of artificial silk. याद रखिएगा आर्टिफिशियल सिल्क है। क्या क्या मैं फिर से बहुत बता रहा हूँ, नाइलॉन 66, रयान एंड टेरालिन, ठीक है, ये मेन टाइप है आर्टिफिशियल सिल्क का।
टेरिलीन क्या होता है, देखिए आर्टिफिशियल कहने का ये मतलब हुआ कि इसको मैन मेड हम लोग खुद से बना रहे हैं। और अगर हम लोग अगर, अ, मेन अगर हम लोग नेचुरल सिल्क की बात करें तो याद रखिएगा बॉम्बेक्स मोरी जो होता है उसके, अ, सिल्क बलबरी मलबरी ट्री से जो बॉम्बेक्स मोरी होता है उससे हम लोग यूज़ करके बनाते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 62 पे, कह रहा है cloudy nights are generally warm. Cloudy nights जो होता है वो नॉर्मली वार्म होता है, इसका वजह क्या है, ठीक है। तो कहते हैं सबसे सिंपल सा वजह है, क्लाउड जो होता है वो एक ब्लैंकेट की तरह बिहेव करेगा, क्लाउड करेगा ब्लॉक किसको, तो radiation from the earth and the lower atmosphere. जैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे ये हो गया अर्थ, ठीक है, यहाँ पे हो गया सन, ठीक है, सन से टेम्परेचर हीट आया सुबह में, ठीक है, किस एनर्जी से आता है, E equals to H C by lambda से आता है, ठीक है, एच न्यू भी कहते हैं इसको हम, ठीक है। तो इससे आया और अर्थ के सरफेस पे एब्जॉर्ब कर गया, कुछ एब्जॉर्ब करता है, कुछ रिफ्लेक्ट हो जाता है, कुछ रिफ्लेक्ट होकर चला गया, कुछ एब्जॉर्ब कर गया। एब्जॉर्ब किया ना तो मान लीजिए शाम में बादल आ गए, ठीक है, जब बादल आ गए तो ये जो रि-, जो रिटर्न बैक होने वाला होता है ना वो रिटर्न जा नहीं पाता, वो फिर रेडिएट री रेडिएट होकर अर्थ सरफेस पे आता है, तो इससे टेम्परेचर राइज हो जाता है अर्थ का और वार्मर हो जाता है, ठीक है। अच्छा दूसरी चीज़ बताते हैं, इसकी वजह से एक और लॉस है, अगर मान लीजिए ओजोन लेयर का फॉर्मेशन हो रहा है ना, उसकी वजह से और हीट ट्रैपिंग बढ़ रहा है, यही तो कंसेप्ट है ना ग्लोबल वार्मिंग का, तो उसमें अभी हम नहीं जाएंगे, क्योंकि क्वेश्चन हमें पढ़ना है, हमें कंसेप्ट अभी नहीं जानना है उतना ज़्यादा, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर होगा इसमें। आगे बढ़ते हैं हम, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है the maiden edition of the Indian Ocean Naval Symposium, Indian Ocean Naval Symposium जो है, जो कि मैरीटाइम एक्सरसाइज है 2022 की, जिसको आईमैक्स 22 भी कहते हैं, ये कंडक्ट किया गया कहाँ? ये कंडक्ट किया गया गोवा में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अब चलते हैं आगे 64 पे। 64 कह रहा है which of the following has launched India's first credit card made from recycled PVC plastic. देखिए ये न्यूज़ में बहुत ज़्यादा था, ऐसी, अ, वो उन्होंने क्रेडिट कार्ड बनाया है जो कि रिसाइकल हो सकता है, जो कि हम लोग री रिसाइकल करके यूज कर सकते हैं। पीवीसी प्लास्टिक है, ठीक है, पीवीसी होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड, ठीक है। तो ये बनाया गया है एचएसबीसी बैंक के द्वारा, याद रखिएगा ये बनाया गया है एचएसबीसी बैंक के द्वारा। अब देखिए ये पॉलीविनाइल क्लोराइड की है लेकिन रिसाइकेबल है, इसको हम लोग बार बार कर सकते हैं, ठीक है। इस, आ, और एक चीज़ समझिएगा, इस कार्ड को इंट्रोड्यूस किया गया है किसके पार्टनरशिप में, तो एक ग्लोबल कार्ड मैन्युफैक्चरर है जिसको कहते हैं I D E M I A, I D मिया, ठीक है, जो कि उनकी टारगेट है कि ग्रेजुअली हम धीरे धीरे जो नॉर्मल प्लास्टिक यूज है उसको कम करें, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 65 पे चलते कहता है at which place the ministry of railways approved to set up India's biggest world class wrestling academy. तो ऐसी कौन सी जगह है जहां पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे जो कि जो है वो अप्रूव किया है इंडिया की biggest world class wrestling academy, तो ये कहाँ पे किया गया है? ये किया गया आपको किशनगंज दिल्ली में, याद रखिए किशनगंज दिल्ली में, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 66 पे, कह रहा है which which all India campaign has been launched by the railways protection force, RPF के द्वारा ऐसा कौन सा ऑल इंडिया कैंपेन लॉन्च किया गया है, किसके अगेंस्ट में? तो ब्लैक मार्केटर्स के अगेंस्ट में। ब्लैक मार्केटिंग क्यों? तो एक चीज़ समझिए, पहली बात तो हम समझ लेंगे ब्लैक, एक तो टिकट का ब्लैक मार्केटिंग होता है, सीट, सीट ब्लॉक कर लेते हैं पहले से, फिर और से भी बहुत सारा चीज़ें होता है जो रेलवे में ब्लैक मार्केटिंग होता है, जैसे वाटर बॉटल हो गया, ठीक है, वो हो गया, उससे खाना हो गया, ठीक है। तो ये किया गया है आपको ऑपरेशन उपलब्ध की जगह पे, ऑपरेशन उपलब्ध में, ठीक है। इसी तरीके से जान लीजिए आरपीएफ एक और कराया है ऑपरेशन अमानत, जिसमें क्या है अगर आपकी सामान लूज हो जाएगी ना, अगर आपका सामान लॉस्ट कर जाएगा ना, तो उसको आरपीएफ वाले, रेलवेज वाले आपको खोज के देंगे, आप आपके घर तक पहुंचाएंगे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। लेकिन इसका आंसर ऑपरेशन उपलब्ध है। अब क्वेश्चन 67 पे चलते हैं, ठीक है। 67 क्या कह रहा है, which organisation, which, which organisation recently launch the Jiva programme to promote natural farming. Jiva, पहले तो ये समझ लेते हैं जीवा प्रोग्राम जो है वो नेचुरल फार्मिंग के लिए, ठीक है। इसको लाया कौन, इसको लाया है नबार्ड, ठीक है। नबार्ड क्या है, national bank for agriculture and rural development, ठीक है। इसको लॉन्च किया जीवा प्रोग्राम किस चीज़ के लिए, to promote natural farming under the existing watershed and wadi programmes for 11 states, ठीक है। सिंपल सी बात है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव है to effectively implement the principle of agro ecology, long term sustainability and transform the pre existing social and natural capital towards efficient farming. सीधी सी बात है, इसमें कुछ याद नहीं करना है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 68 पे, विच मूवी वॉन द, कौन सी मूवी है जो वॉन की है बेस्ट पिक्चर अवार्ड चौरानवे एकेडमी अवार्ड में, जिसको हम लोग ऑस्कर्स भी कहते हैं, तो ये है कोडा, ठीक है। इसको याद कर लीजिएगा, ये एग्जाम में डायरेक्ट पूछेगा। BPSC 68 की डायरेक्ट क्वेश्चन है प्रीलिम्स की, ये क्वेश्चन लीक हो गई है, चलिए वैसे हो ही जाता है, हमें बोलने की भी जरूरत नहीं, पेपर तो ऐसे ही लीक हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 69 पे चलते हैं। कह रहा है who has won the Swiss Open 2022 women single title in badminton, कौन है, कौन जीती है, तो बिल्कुल अपनी पीवी सिंधु जी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 70 पे। कह रहा है which state is the, which state is the host of national conclave on social enterprise for garbage free city. कौन सी ऐसी स्टेट है जो नेशनल कॉन्क्लेव, अ, वो की है सोशल एंटरप्राइज पे, किस पे, तो गार्ज-, गार्बेज फ्री सिटी पे, तो ये है छत्तीसगढ़, ठीक है, याद रखिएगा। और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आया, करवाया जा रहा है, ministry of housing and urban affairs को महुआ भी हम लोग कहते हैं शॉर्ट टर्म में। Organise national conclave on social enterprise for garbage free cities, ठीक है, सीधे से याद रखना। और एक चीज़ इसमें क्या है, इंकरेजमेंट किया जा रहा है, इसमें इंकरेजमेंट, इंकरेजमेंट किया जा रहा है कि वुमेन एंटरप्रेन्योर्स जो है ना, उनको वेस्ट मैनेजमेंट पे थोड़ा सा उनको चीज़ों को और बताना समझाना, ठीक है। और ये कॉन्क्लेव जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया था in collaboration with the Chhattisgarh government in Raipur, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 71 पे। कह रहा है which global associates proposed the world's first carbon tariff. देखिए वर्ल्ड की पहली कार्बन टैरिफ, ठीक है, तो ये कौन सा ग्लोबल एसोसिएशन है जो प्रपोज किया है, ठीक है, तो ये है यूरोपियन यूनियन, ठीक है, ईयू है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 72 पे। कह रहा है who is the first Indian to win an Indian Open man singles title on debut. याद रखिएगा उन्होंने अपने पहले मैच में ही इंडिया का open man single title, India पहली बार जीता है ये, और वो अपने डेब्यूट मैच में जीते हैं, समझ लीजिए इनकी इफिशियंसी कितनी है। ये है हमारे लक्ष्य सेन, ठीक है।
तो ये जो लक्ष्य सेन जो है वो बने हैं first Indian to win an Indian Open men's single title on debut as he defeated. किनको हराया इन्होंने? तो इन्होंने वर्ल्ड चैंपियन लो केन यो को हराया, याद रखिएगा वर्ल्ड चैंपियन को हरा के ये जीते हैं, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पे। कह रहा है which country is the first to successfully conduct a human heart transplant from a genetically modified pig. हालांकि हार्ट ट्रांसप्लांट करने के बाद ये आदमी मर जाता है, ठीक है, ज़्यादा दिन जी नहीं पाता, और ये यूएसए में किया गया था। हालांकि एक होप तो था कि अगर मान लीजिए ये सक्सेसफुल हो जाता, मे बी होगा भी आगे, अभी तो कुछ ना कुछ साइंस तो हमारा साइंस तो यूनिवर्सल है, वो तो खोज ही लेगा। लेकिन इसमें क्या किया गया था, पिग के हार्ट को रिप्लेस किया गया था ह्यूमन के हार्ट से, ह्यूमन के हार्ट में यूज़ किया गया था पिग के हार्ट को। तो आप समझ लीजिए कितना, कितनी बड़ी बात थी। अगर ये सच में पॉसिबल होता तो कितने लोगों को हार्ट डिजीज से बचाया जा सकता था। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 74 पे। कह रहा है which Indian state announced a camel protection and development policy. तो कैमल की बात होगी तो राजस्थान की बात होगी, ठीक है, पधारो मारे देश। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 75 पे। कह रहा है which country has launched group of friends initiative to protect peace keepers. तो ऐसा कौन सा कंट्री है जो लाया है ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स इनिशिएटिव को, जो प्रोटेक्ट करेगा पीस कीपर्स को, जो शांति रखते हैं, शांति कीपर्स जो होते हैं उनको कौन प्रोटेक्ट करेगा। तो ये लाया गया आपको इंडिया के द्वारा। बिल्कुल इंडिया तो पीस लविंग कंट्री है ही, इसमें कोई शक नहीं है, India is the peace loving country, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 76 पे। कह रहा है विच इंडियन स्टेट, ऐसा कौन सा इंडियन स्टेट है जो टॉप किया है किस चीज़ में, प्रोडक्शन ऑफ वेजिटेबल्स। याद रखिएगा प्रोडक्शन ऑफ वेजिटेबल्स किस सेशन में, 2021 से लेकर 22 में, तो ये किया है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश काफ़ी अच्छा कर रहा है इन चीज़ों में। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 77 पे चलते हैं। कहता है which becomes the first country in the world to give legal right to wild animals. Wild animals को भी लीगल राइट, आप समझ लीजिए हम इंडिया में हालांकि दिया तो हुआ है लीगल राइट्स ह्यूमंस को भी, लेकिन हाँ वाइल्ड, वाइल्ड एनिमल्स को लीगल राइट्स देने वाला पहला इंसान है वो है इक्वाडोर, जो कि सा-, साउथ अमेरिकन कंट्री है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 78 देखते हैं। कह रहा है swelling of the feet reduced by keeping the affected feet in the warm water containing a lot of salt, we call this event. देखिए जब भी हमारा पैर फूल जाता है ना, तो हम लोग क्या करते हैं, एक टैंक ले, कंटेनर लेते हैं, उसमें पानी भरते हैं, उसमें नमक डाल देते हैं और पानी को थोड़ा गर्म कर देते हैं, उसमें अपने पैर को डुबाते हैं, तो ये जो स्वेलिंग होता है ना, तो फूला हुआ पैर होता है वो ठीक हो जाता है। तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को कहते हैं ऑस्मोसिस। इसी तरीके का एक प्रोसेस होता है, जैसे मान लीजिए आप ऐसे कंटेनर है उसमें पानी है, उसमें हम लोग क्या रेजिन्स डाल दिए, जैसे कि मान लो हम्म, किशमिश कहते हैं ना, उसको डाल दिए, सुबह सुबह उठे देखे किशमिश पूरा फूल रखा है, तो उसमें क्या होता है, वाटर जो होता है ना सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से इंटर कर जाता है उसमें और उसको फुला देता है। तो ये ऑस्मोसिस प्रोसेस है। और अगर रप्चरिंग हो जाए, जैसे मान लीजिए हम लोग क्या करें कि नॉर्मल जो नॉर्मल है ना, नॉर्मल वाटर के, आ, फिश को अगर हम लोग सी वाटर में डाल देना तो अंदर की वाटर बाहर चली जाएगी और रप्चर्ड उसकी, उसकी सारी मटेरियल बाहर आके वो मर जाएगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, रिवर्स प्रोसेस को रिवर्स ऑस्मोसिस कहेंगे। और अगर सरफेस से लिक्विड अंदर आ रही है तो वो ऑस्मोसिस प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 79 पे चलते हैं, ठीक है। कहता है विच ऑफ द, हाँ, which is the venue of Asia's biggest international food and hospitality fair. एक आहार 2022 एक फेयर है, एक फेयर लगाया जा रहा है, हॉस्पिटैलिटी फेयर है, इसकी एशिया में बिगेस्ट इसकी इंटरनेशनल फूड फेस्टिवल है ये। तो ये कहाँ पे कराया जा रहा है? ये कराया जा रहा है न्यू दिल्ली में, इंडिया में, ठीक है। अब चलते हैं, देखिए आई टू you to इस बार के bpsc mains में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है। तो याद करते हैं क्वेश्चन नंबर 80 क्या कह रहा है, इसमें आई टू you to का मतलब क्या होता है? आई टू you to का मतलब सिंपल सा बात है, India Israel USA UAE, India Israel USA UAE, इस चीज़ को याद रख लीजिएगा, ठीक है। 81 चलते हैं, 81 क्या है, कहता है which companies have announce to build India first and one of the most world's largest carbon fibre plant, ठीक है। तो ऐसी कौन सी कंपनी जो अनाउंस की है इंडिया की पहली बनाएगी और वर्ल्ड की लार्जेस्ट बनाएगी कार्बन फाइबर, फाइबर प्लांट, ठीक है। तो यह है Reliance Industries. Carbon fibre plant जो होता है ना, उसको यूज़ करते हैं हम लोग कार्बन से, अ, जिस तरीके से कोर एंड क्लैडिंग होता है ना, आप टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन से हम लोग जो ले जाते हैं, अ, जो कार्बन वायर्स होता है, फाइबर ऑप्टिकल फाइबर्स होते हैं, जिससे हमारा जो क्या होगा कनेक्टिविटी क्लियर होगा और हमारा फास्ट ट्रांसमिशन ऑफ वेव्स होगा, जिसकी वजह से हम लोग इंटरनेट बहुत ईजी मिलेगा, ठीक है। तो ये रिलायंस इंडस्ट्रीज है। अच्छा, एक चीज़ और मैं बताता हूँ आपको, मैं और एक्सप्लेन कर सकता हूँ, मैं इस क्वेश्चन को लगभग 2 से 3 मिनट दे सकता हूँ, लेकिन इससे क्या होगा, 150 क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा पेपर, हमारा 1.5 घंटे में 2 घंटे में ख़त्म नहीं होगा और बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा। मैं एक्सप्लेन तो बहुत कर सकता हूँ, लेकिन क्या ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि ज़रूरत है तो बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में, मैं कर दूंगा, उससे मुझे कोई इशू नहीं है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 82 पे। कह रहा है who become the, who among the following is the new chief of United Nation human rights. तो U N, U N H R के कौन बने हैं नए चीफ? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है bpsc 68th के लिए। फिर से फिर क्वेश्चन लीक हो गया। ये बने हैं वोल्कर तुर्क, याद रखिएगा वोल्कर तुर्क, ठीक है। ये बने हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, अ, ने अप्रूव किया है वोल्कर तुर्क को, जो ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते हैं। ग्लोबल बॉडी ह्यूमन राइट्स जो यूएन ह्यूमन राइट्स के हैं वो चीफ बन गए हैं वहाँ के, ठीक है। और एक चीज़ याद रखिए, यूएन के सेक्रेटरी कौन थे? जनरल एंटोनियो गुटेरस, ठीक है। अब एक चीज़ याद रखिए, वोल्कर तुर्क जो है वो रिप्लेस किए हैं वेरोनिका मिचेल को, ठीक है, सीधी सी बात है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 83 पे। कह रहा है which of the following has become the first Indian institution to join IBM quantum network. तो आईबीएम का जो क्वांटम नेटवर्क है ना, उसको कौन ज्वाइन किया है? पहले इंडियन इंस्टीट्यूशन, तो वो आईआईटी मद्रास। कोई भी रिसर्च प्रोसेस हो रहा है, कोई भी रिसर्च में काफ़ी अच्छा कर रहा है, तो सीधी आप आईआईटी मद्रास मारिए, आगे बढ़िए, आपका आंसर मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि सही होगा, ठीक है। और अच्छे से अगर पढ़ के जाइएगा तो और अच्छी बात है। अब देखिए कह रहा है who has launch the book, किन्होंने इस बुक को लॉन्च किया? Ambedkar and Modi reform reformers ideas performers implementation. याद रखिएगा Ambedkar and Modi reformers ideas performers implementation. तो इन्होंने इसको लॉन्च किसने किया? तो ये किया रामनाथ कोविंद जी ने, ठीक है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 85 पे। 85 पे चलते हैं। कह रहा है who has been appointed as the first chancellor of Gati Shakti University.
तो याद रखिएगा गति शक्ति जो लाया गया है गवर्नमेंट के द्वारा इनिशिएटिव, इसमें हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। तो ये जो यूनिवर्सिटी है ना गति शक्ति यूनिवर्सिटी, ये बना है वडोदरा में। देखिए गुजरात में जो चीज़ हो रहा है मैक्सिमम चीज़ गुजरात में ही हो रहा है, तो आप बहुत क्वेश्चन में टिक भी मार के आ सकते हो। तो ये इसके पहले चांसलर कौन बने हैं? तो इसके पहले चांसलर बनी है प्रेसिडेंट ड्रॉप, एक मिनट, इसके पहले चांसलर बने हैं ना। तो गति शक्ति यूनिवर्सिटी जो है जो वडोदरा में खुला है उसके पहले चांसलर कौन बने हैं? तो वो अश्विनी वैष्णव जी बने हैं, ठीक है, अश्विनी वैष्णव जी बने हैं। और इनको अपॉइंट किया गया है द्रौपदी मुर्मू, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के द्वारा, ठीक है, ये पहले, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब क्वेश्चन नंबर 86 देख रहे हैं, which of the following is not a federal feature of the Indian constitution. Federal feature इसमें से कौन नहीं है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का? तो एक बार में मैं रिजेक्ट कर सकता हूँ सिंगल सिटीजनशिप, याद रखिएगा फेडरल फीचर में नहीं आता है, कह रहा है नॉट अ फेडरल फीचर, ठीक है, तो इसमें से कौन नहीं है? तो सिंगल सिटीजनशिप नहीं है। तो सिंगल सीधी सी बात है कि सिटीजनशिप से क्या लेना देना, वैसे इंडिया में सिंगल सिटीजनशिप है लेकिन इसको फेडरल फीचर में नहीं डाल सकते ना, तो फेडरल फीचर में क्या क्या हो जाएगा? इंडिपेंडेंट जुडिशरी होगा, बिल्कुल सही है, करेक्ट है, जुडिशरी पूरा इंडिपेंडेंट है। अगर सेंटर स्टेट आफर में टसल भी होता है तो जुडिशरी इंटरफेयर करेगा, दोनों के बीच में सुलह कराएगा। फिर इंटायरली रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन बिल्कुल सही है, distribution of power between centre and state बिल्कुल सही है, तभी तो फेडरल स्ट्रक्चर की बात हो रही है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है <clears throat> कह रहा है Sindhi language was introduced in the list of official language in the eighth schedule of our constitution in which year. तो सिंधी लैंग्वेज जो है उसको डाला गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एट्थ शेड्यूल में, और इसको कहा गया कि ये ऑफिशियल लैंग्वेज के लिस्ट में आ गया है। ये डाला गया 1967 में, याद रखिएगा 1967 में। इसी तरीके से एक चीज़ और याद करा देता हूँ, 1958 में डीआरडीओ का वो हुआ है और सेटअप हुआ है, और 1969 में जेएनयू आप कह सकते हो, और साथ में ही इसरो का भी हुआ है, ठीक है। तो इसका याद रखना है आपको, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। अब एक चीज़ याद रखिए, और ओरिजिनली कितना 14 लैंग्वेजेस है एट्थ शेड्यूल में, जिसको ऑफिशियल लैंग्वेज का वो दिया गया है। कौन कौन सा है आप समझ सकते हैं, जिसमें आ, सिंधी हो गया जिसको ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से डाला गया 1967 में, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली लैंग्वेज को इकहत्तरवां अमेंडमेंट उन्नीस सौ बिरानवे से डाला गया, बोडो, डोंगरी, संथाली एंड मैथिली को नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट 2004 में डाला गया है, याद रखिएगा। खासकर मैथिली लैंग्वेज का याद रखना, आप बीपीएससी एग्जाम देने जा रहे हैं, ठीक है। तो टोटल ऑफिशियल लैंग्वेज 22 है, लेकिन एक बार में 14 को डाला गया था एट्थ शेड्यूल में, कब? जब सिंधी लैंग्वेज को डाला गया था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 88 पे, ठीक है। 88 कह रहा है when was the partition of India and creation of Pakistan accepted for the first time under the Mountbatten plan. तो कब पार्टीशन ऑफ इंडिया और क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान को एक्सेप्ट कर लिया गया था, ठीक है। ये किया गया था आपको जून 3 1947 को। June 3 1947 is the correct answer, when the partition of India and the creation of Pakistan accepted for the first time under the Mountbatten plan, ठीक है। और एक चीज़ समझ लेते हैं हम लोग कि लॉर्ड माउंटबेटन कब आए थे इंडिया में? ये इंडिया के गवर्नर जनरल बने थे, गवर्नर जनरल थे मार्च 22 1947 को। किस चीज़ के लिए आए थे? To outline the partition of India, ठीक है।
और leaders of Congress as well as Muslim League ने एक्सेप्ट किया था माउंटबेटन प्लान को। इस प्लान के अंदर क्या था, जून तीन 1947 को partition of India and the creation of Pakistan were accepted by all the formerly leader and formerly chair, chair eminent personalities. अब आते हैं एटी नाइन पे, कह रहा है Shri Aurobindo Ghosh was associated with which of the following case. तो आपको पता होगा किस केस से थे, तो अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस, ठीक है, याद रखिएगा अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस से श्री अरविंदो घोष जुड़े हुए थे, ठीक है। तो एक चीज़ समझते हैं, अभी क्या है ना, ये रि-, रिसेंट में ही न्यूज़ में थे श्री अरविंदो घोष, इनकी वन फिफ्टी, एक सौ पचासवीं बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई है, जो कि पीएम मोदी ने, पीएम मोदी जी ने उस पार्टी, उस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट किया था, कहाँ पे, पुडुचेरी में, ठीक है। ये अलीपुर बॉम्ब केस जो था वो फर्स्ट स्टेट ट्रायल था इतने बड़े मैग्नीट्यूड का इंडिया में, याद रखिएगा। ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थे वो अरेस्ट किए थे श्री अरविंदो को, एक प्रोमिनेंट नेशनलिस्ट लीडर थे, साथ साथ में इनके साथ में बरिंद्र घोष भी थे जो कि एक यंग रिवोल्यूशनरीज थे। उनको चार्ज किया था, किया गया था कंस्पिरेसी, किस चीज़ की कंस्पिरेसी के लिए, एक waging war, war against the king, मतलब एक कंप्लीट ओपन वॉर इन्होंने वेज कर दिया था, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 90 पे देखते हैं। कह रहा है national judicial appointment commission was established by which amendment act. तो हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन, ठीक है। नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन को लाया गया है नाइन्टी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2014 के अकॉर्डिंग, ठीक है, ठीक है। और आप मेरी लूसेंट प्लेलिस्ट को जाके देख सकते हो, वहाँ मैंने अमेंडमेंट वाली चैप्टर नहीं कराई है तो मैं कराऊंगा अभी उस पर, ठीक है। मैंने लगभग 12 से 14 चैप्टर करा रखा है, जिसमें मैंने लूसेंट की objective as well theory portion को इंक्लूड किया है उसमें। बीपीएस मुझे जो, जो बीपीएससी से के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, मैं वही डाल रहा हूँ अभी। और पूरी की पूरी फिजिक्स की प्लेलिस्ट भी मेरी तैयार है, वो भी आप देख सकते हो। घटना चक्र की, अ, मैंने फिजिक्स से की पूरी प्लेलिस्ट तैयार रखी है, और मैं कोशिश करूँगा बहुत जल्दी केमिस्ट्री और बायो भी डाल दूँ, क्योंकि साइंस पोर्शन में बहुत अच्छे से कर सकता हूँ। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 91 पे चलते हैं। कह रहा है ड्यूरिंग एम्स साइबर अटैक, देखिए एम्स में क्या हुआ था, साइबर अटैक कर दिया गया था। Its server were infected with which of the following malwares, तो किनके द्वारा किया गया था। तो पहले एक चीज़ समझते हैं, एक प्रोब अभी वो चलाया गया कि साइबर अटैक हुआ था एम्स में, इसमें क्या हुआ था, इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस में, अ, इरप्शंस आया था, ठीक है। एक तो और था, साथ साथ में क्या था कि आईपी एड्रेसेस मिला, जो कि ये लोग दो आईपी एड्रेस मिला गया, मिला जिसमें से ये पता चला कि जो फाइल्स हैं ना, हेडर्स और फाइल्स हैं, वो हैकर्स के द्वारा इनक्रिप्ट कर दिया गया, और ये बिलोंग कर रहा है हांगकांग और चाइना के हेनान प्रो-, प्रोविंस से, ठीक है, तो याद रखिएगा। और तो ये इन्फेक्ट किया था तीन रैंसमवेयर से, ठीक है। तो एक था वानाक्राई, फिर एक था मिमीकार्ज और ट्रोजन, ये तीनों से किया गया था। तो याद रखिएगा इसका ऑप्शन ई हो जाएगा, more than one of the above, तो more than one of the above इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 92 पे, कह रहा है which of the following committees recommended democratic decentralisation, democratic decentralisation जिसमें ऑटोनॉमी की बात की गई, which eventually came to be known as Panchayati Raj, ठीक है। मतलब कहा यह गया कि जो डेमोक्रेटिक पावर होता है ना सेंटर में, जो पावर एक तरीके से गठित है, जो स्टेट्स में बट रही है, ठीक है, उसको हम लोग क्या करते हैं, विलेज लेवल पे भी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या होगा, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन होगा, ठीक है। पावर का एक तरीके से यूनि-, एक यूनिफॉर्मिटी आएगी, डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो आसपास में लोगों तक पहुंचना आसान होगा, ठीक है। तो ये किस कमेटी के द्वारा कहा गया था, तो ये किया गया था बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा, ठीक है, याद रखिएगा। तो हमेशा याद रखिएगा, मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ, बलवंत राय मेहता, तो वन टू थ्री हो रहा है ना, तो थ्री टीयर कमेटी की, थ्री टीयर की बात किए थे पंचायती राज सिस्टम में, ठीक है ना, तो इस चीज़ का याद रखना है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 93 पे, क्या कह रहा है, हाँ, the house of parliament are prorogued by which of the following, किनके द्वारा प्रोरोग किया जाता है? तो सिंपल सा बात है, प्रेसिडेंट के द्वारा ही तो किया जाता है ना। हाउस ऑफ पार्लियामेंट की बात हो रही है तो prorogation of house of parliament was done by the president. आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 94 पे। अब देखिए कौन सा सा कमेटी और कमीशन है was constituted to identify the creamy layer among other backward classes. जैसे ओबीसी में क्या हो रहा है, एक क्रीमी और नॉन क्रीमी लेयर आया है, ठीक है। जो भी बैकवर्ड क्लासेस उसमें क्रीमी लेयर का कंसेप्ट जो इंट्रोड्यूस किया था ना, वो किस, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए कमेटी लाया गया था। वो कमेटी कौन सा था, वो था नंदन कमेटी। याद रखिएगा नंदन कमेटी थी। और इस चीज़ को याद रखना क्योंकि अभी बिहार में खास करके फिर से जो काउंटिंग का इशू हो रहा है ना, फिर से एक बार काउंट ओबीसी के रिजर्वेशन को लेकर जो इशूज उठ रहे हैं उस पर आपको थोड़ा सा कंसर्न रहना है। जो आसपास में न्यूज़ चलती है ना रिसेंट में, उसको आपको खासकर ध्यान रखना है क्योंकि उसी से बेस करके एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है। आप क्वेश्चन नंबर 95 पे चलते हैं। और एक बार, एक बात और मैं बता देता हूँ, कमीशन जो बैकवर्ड क्लासेस के लिए सेटअप किया गया ना वो 1993, ठीक है, एक एक्ट से पास किया गया था, ठीक है। अब चलते हैं 95, क्वेश्चन नंबर 95 पे कह रहा है which one of the following is not a part of directive principle. DPSP का कौन सा ऐसा जो है वो पार्ट नहीं है, तो क्या है देखते हैं। Providing unequal pay for equal work, ऐसा है क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं है, तो यही तो नहीं होगा उसका पार्ट। आगे देख लेते हैं और सारे options. Promotion of the cotton industry बिल्कुल है, प्रोवाइडिंग पब्लिक असिस्टेंस बिल्कुल है, प्रोवाइडिंग फ्री लीगल एड ये भी है। तो ऑप्शन ए जो है वो मेरा करेक्ट आंसर है क्योंकि यहाँ नॉट पूछ रहा है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 96 पे। क्वेश्चन 96 कह रहा है, कह रहा है in how many time the proclamation of emergency must be approved by both the houses. दोनों हाउसेस के, के द्वारा प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी अप्रूव किया जाना चाहिए कितने दिन के अंदर में, ठीक है। तो ये याद रखिएगा ये 30 डेज होता है, ठीक है। तो national emergency must be approved by both the houses, ठीक है, of the parliament within 1 month from the date of its issue. याद रखिएगा within 1 month from the date of its issue है, ठीक है। अच्छा, इसके अप्रूवल के लिए, अ, 44वां अमेंडमेंट लगाया गया था 1978 में। इससे क्या हुआ था, पीरियड को घटा के 1 मंथ तक ले आया गया था, ठीक है। और ओरिजिनली में ये 2 मंथ का था, पहले 2 मंथ का था, लेकिन 44वां अमेंडमेंट एक्ट 1978 में इसको 1 मंथ का किया गया, ठीक है, याद रखिएगा। अब हम लोग 97 की बात करते हैं।
कह रहा है who was the chief justice of India, कौन थे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जब public interest litigation PIL was introduce किया गया था। पीआईएल को कब, किसमें, तो इंडियन जुडिशियल सिस्टम में, याद रखिएगा। उस वक्त सिंपल सा क्वेश्चन है, पी एन भगवती जी थी, ठीक है, पी वन भगवती थे। और एक बात आपको याद रखना है कि पीआईएल का कंसेप्ट इन्हीं के वक्त में आया था। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और पूछा गया था, ठीक है। और देखिए कुछ बताता हूँ आपको concept of public, uh, interest litigation में। एक तरीके का ये जो है ना, ये कॉन्सोनेंस है। इसका मतलब क्या होता है कि जो भी प्रिंसिपल इंसिडेंट है ना हमारे आर्टिकल में 39 ए में, ये क्या कहता है, to protect and deliver prompt social justice with the help of law. मतलब to protect and, and deliver prompt, शीघ्र, अ, एक को हमको जस्टिस डिलीवर करना है, साथ साथ में social justice within the law, इस चीज़ का ख्याल रखना है। Justice P N Bhagwati and justice V R Krishna Iyer were among the first जजेस to admit P I Ls in the court, पहले जज थे। और एक चीज़ याद रखिएगा, अभी हम यहाँ हिदायतुल्ला के बारे में बात कर लेते हैं, तो वो इलेवेंथ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, जो कि सर्व किए थे vice president and acting president of India, याद रखिएगा। और एम हिदायतुल्ला ही थे जो कि जिनकी ऑफिस आवर में भी डेथ हुई थी, याद रखिएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 98 पे। कह रहा है the first constitutional amendment bill pass in 1951 was related to, तो किससे रिलेटेड था ये, तो ये रिलेटेड था protection of agrarian reforms in certain states. याद रखिएगा जो पहला कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल था जो पास किया गया 1951 में, वो किससे रिलेटेड था, वो रिलेटेड था protection of agrarian reforms in certain states, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 99 पे। कह रहा है who among the following dignitaries, ठीक है स्पेलिंग गलत है, ranks highest in the order of precedence. तो ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस की बात करेंगे तो यहाँ पे सबसे ऊपर जो होगा ना इनमें से वो होंगे स्पीकर ऑफ लोकसभा, ठीक है। अब हम समझ लेते हैं इनमें कैसे कैसे होता है, ठीक है। पहले इस केस में समझते हैं स्पीकर ऑफ लोकसभा तो होगा, उसके बाद कौन होंगे, ठीक है, स्पीकर ऑफ लोकसभा, फिर यूनियन के कैबिनेट मिनिस्टर, ठीक है, फिर जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, फिर डिप्टी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा, ठीक है। तो इस तरीके से आप एक बार मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो, मैंने उनमें प्रेसिडेंस के चैप्टर करा रखी है, आप एक बार अच्छे से समझ लेना, क्योंकि प्रेसिडेंस क्वेश्चन बीपीएससी के फेवरेट क्वेश्चन में आत-, में से आती है एक, और बहुत ही सिंपल एक पेज का है। घटना चक्र करोगे तो एक पेज का होगा, ल्यूसेंट करोगे तो दो पेज पढ़ना होगा मैक्सिमम विथ ऑब्जेक्टिव इंक्लूडेड, तो कर लेना, क्या दिक्कत है। अब क्वेश्चन नंबर 100 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 100 क्या कह रहा है, who can make provisions with respect to matters related to delimitations of constituency, ठीक है। तो कौन बना सकता है provisions with respect to matter related to delimitation of constituencies, तो कौन कर सकता है, ये कर सकता है सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट अपना, ठीक है। और हम लोग अब देखिए क्वेश्चन है तो फिर मैथ्स के क्वेश्चन को छोड़ते हैं क्योंकि काफ़ी टाइम टेकिंग हो जाएगा। ऑलरेडी मेरा वीडियो जो है वो ऑलरेडी 1 आवर 20 मिनट्स का बन चुका है, तो ये बना के कोई फायदा नहीं है, सिर्फ जीएस पे चलते हैं, ठीक है। तो skipping to the next part of this section, 10 question direct include है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 111 पे, ठीक है। अब कह रहा है कि who was the real conqueror of Bihar, real conqueror कौन था, तो ये था बख्तियार खिलजी, ठीक है।
तो रियल कंक्वेरर कौन थे बिहार के? तो बख्तियार खिलजी थे, ठीक है। आ, कहता है कि after joining the services of a governor of Awadh, Bakhtiyar जो खिलजी थे वो क्रॉस किए थे कर्मनासा रिवर को और मनेर को इन्वेड किए थे, ठीक है। अब उनको मनेर को इन्वेड करके क्या फ़ायदा मिला? तो इनको बहुत सारा एम्पल रिसोर्सेस जो कि advance social and economic status इनके, इनकी बढ़ा दिया, ठीक है। उसके बाद में ये इन्वेड किए Bihar Sharif and then plundered Odantapuri Mahavira, याद रखिएगा। पहले तो मनेर, फिर उसके बाद बिहार शरीफ और फिर लूटे थे वो उदंतपुरी महावीरा को, ठीक है। और यही वो थे जिन्होंने डिस्ट्रॉय किया था नालंदा यूनिवर्सिटी को। फिर हम लोग जा, फिर हम लोग क्या किए इनके वो रेस्पेक्ट में, इनके रेस्पेक्ट में हम लोगों ने बख्तियारपुर स्टेशन बना दिया, ठीक है, इनके नाम पे। जैसे as if he was the great admirer of our, our culture and as well as he has build the Nalanda university. Okay, तो मूविंग टू द नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 112 पे चलते हैं। कह रहा है द फर्स्ट सूबेदार ऑफ बिहार, जो पहले सूबेदार थे बिहार के, in Aurangzeb, Aurangzeb reign was, तो पहले सूबेदार कौन थे? तो ये थे तो आपको दाऊद खान कुरैशी, याद रखिएगा Daud Khan Qureshi was the first Subedar of Bihar, इस चीज़ का ख्याल रखना है, ठीक है। और ऐसे या एक चीज़ और याद रखिएगा कि ये जो थे ना वो फाउंड किए थे एक शहर जिस, जो कि जिसका नाम था दाऊद नगर, गया डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक, एक सौ तेरह पे। कह रहा था first cabinet, first cabinet of Bihar was formed in, पहला कैबिनेट जो बिहार में बना है ना वो 1946 में बना है, ठीक है। अच्छा एक चीज़ मैं और बता देता हूँ, बिहार स्पेशल के लिए मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की मैं नोट्स बना के रखा हूँ। मैंने क्या किया था कि जो बुक है ना इम्तियाज़ अहमद सर की, उसको मैंने इंग्लिश में प्रोपाउंड और ट्रांसलेट करके विद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को की मदद से, साथ में कुछ एक दो सोर्सेस और थे नो योर स्टेट बिहार, उसको ऐड करके एक नोट्स बनाया है, ठीक है। होगा तो मैं उसको उस, उस लाइक अगर आपको जरूरत होगी तो मैं डाल दूंगा उस, उसकी पूरी लेक्चर और as well as PDF in my Telegram group I S P C simplified, तो आप जुड़ जाना अगर आप नहीं जुड़े हो अभी तक तो, ठीक है। और इस टेस्ट को मैं वहीं डाल दूंगा पीडीएफ को भी, तो आप जुड़ सकते हो मेरे से, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 114 पे, ठीक है। तो one one of the crucial tribes after the decline of Pala in Bihar was, तो पाला के, के डिक्लाइन के बाद जो सबसे क्रूशियल ट्राइब्स थे वो थे चेरोज, याद रखिएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 115 पे चलते हैं। कह रहा है the Sukunat inscription of Bihar Sharif shows the presence of, ठीक है। तो ये थे हमारे मोहम्मद बिन तुगलक, इनको आप कंपेयर कर सकते हो अभी के मोदी जी से, ठीक है। इनका सारा का सारा वो, अ, स्कीम्स तो लाते हैं लेकिन फेल कर जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन वन हंड्रेड सिक्सटीन पे, ठीक है। Who is the, who of the following personalities do not belong to Bihar, ऐसे कौन से थे जो बिलोंग नहीं करते थे बिहार से, तो याद रखिएगा इसमें थे रसखान। रसखान जो थे वो बिलोंग नहीं करते थे, ठीक है। वो एक पोएट थे और साथ साथ में डिवोटी भी थे लॉर्ड कृष्णा के, और ये उत्तर प्रदेश में जन्म लिए हैं, जन्म लिए थे, याद रखिएगा, ठीक है। और बाकी जो सारे हैं पर्सनालिटी ये बिहार से थे। जॉर्ज ऑरवेल भी थे, नाम देख के लग रहा है बाहर के, लेकिन यह बिहार, बिहार से बिलोंग करते थे ये। यदुनंदन शर्मा को कौन नहीं जानता है, विद्यापति जी को उगनारे मन कतो गेलो याद तो होगा ही विद्यापति जी।
और साथ में ही सारा का सारा, तो इसमें रसखान जो थे वो नहीं थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 117 पे चलते हैं, ठीक है। कह रहा था Bihar state milk cooperative federation, ठीक है, Bihar state milk cooperative federation limited, जिसको हम लोग कॉम्फेड भी कहते हैं, ये कब आया था? ये कब आया था? 1983 में याद आया था, ठीक है। याद रखिएगा जब इंडिया वर्ल्ड कप जीता था तो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 118 पे, ठीक है। 118 में क्या कह रहा है, which of the following rivers does not pass through the Patna district. कौन सा रिवर जो पटना डिस्ट्रिक्ट से पास नहीं करता है, ठीक है। तो देखिए पुनपुन करता है, सोन करता है, गंगा करता है, तो कौन नहीं करता? गंडक नहीं करता है, तो गंडक हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब एक क्वेश्चन है कि कंट्री का जो पहला मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स आया ना, किसके द्वारा रिलीज किया गया? नीति आयोग के द्वारा, national institute institute of transforming India, जो थिंक टैंक है इंडिया का। ये बता, इसमें से कितने परसेंट जो है पॉपुलेशन बिहार के हैं जो कि गरीब है, ठीक है, तो वो है आपको 51.91%। याद रखिएगा सबसे ज़्यादा मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो है उसमें बिहार सबसे ज़्यादा पुअर, पुअर, पुअर स्टेट है, ठीक है। इसमें 51.91% जो है ना वो पुअर, पुअर कैटेगरी में बिलोंग करते हैं, ठीक है। उसके बाद झारखंड है जिसका 42.16% है, फिर उत्तर प्रदेश जिसमें 37.79% लोग जो है जो multi, multi dimensional poverty index से जुड़ रहे हैं, झेले हुए हैं। फिर मध्य प्रदेश है 36.65%। फिर उसके अब देखिए इसमें सबसे बेस्ट कौन है? केरल है, ऑब्वियसली केरल है, जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 0.71% पुअर है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 120 पे। कह रहा है total energy for a three for a free falling body, एक फ्री फॉलिंग बॉडी है उसके लिए टोटल एनर्जी क्या हो जाता है? तो वो उसकी जो एनर्जी होती है ना रिमेन्स कांस्टेंट हो जाता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा आप, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, कह रहा है which countries has unveiled five state step strategy to clamp down and illegal immigration. तो 5 स्टेप स्ट्रेटजी बनाया गया है किस चीज़ को रोकने के लिए? तो इलीगल इमिग्रेशन को रोकने के लिए। ये किस कंट्री के द्वारा बनाया गया है? ये बनाया गया है ब्रिटेन के द्वारा, ठीक है, इसको याद करना, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 122। कह रहा है विच ऑफ द फॉलोइंग, हाँ, Manjhar Kund and Dhua Kund waterfall is located near which city of Bihar. तो जान लीजिए सासाराम के पास है, ठीक है। मंजार कुंड एंड, एंड जो धुआं कुंड है वो वाटरफॉल है जो लोकेटेड है सासाराम के पास, जो कि स्टेट है बिहार का। सासाराम काफ़ी अच्छा जगह है, वहाँ पे, वहाँ पे लिटरेसी रेट काफ़ी अच्छी है, ठीक है। साउथ बिहार है ये, साउथ बिहार में एक डिस्ट्रिक्ट है। अब चलते एक सौ तीस नंबर, एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन पे। कह रहा है which of the following app was launched by Bihar government to monitor COVID nineteen patient, patients, ठीक है। तो कौन से ऐप को बनाया गया था? तो हिट कोविड ऐप था। ये तो आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी दिन से भी चला आ रहा है, तो आपको याद होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 67 भी अगर आप दिए होगे तो उसमें आप पढ़े होगे ये, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 124 पे। कह रहा है which district of Bihar called the tea city of Bihar. तो कौन सा है? तो किशनगंज है। देखिए किशनगंज सबसे ज़्यादा बारिश होता है, किशनगंज में पाइनएप्पल की खेती होती है, किशनगंज में टी सिटी ऑफ बिहार, क्योंकि ये बंगाल का टच है, ये भी बात ध्यान रखिएगा। किशनगंज टी खेती, किशनगंज में, अ, पाइनएप्पल की खेती, किशनगंज में बारिश सबसे ज़्यादा होता है, इस चीज़ का ख्याल रखना हमको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 125 पे।
क्वेश्चन नंबर 125 क्या कह रहा है, recently the author Murli Manohar Srivastava ji जो हैं, who was awarded the India's book of record 2022, किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो ये जानते हैं हम, ये बिलोंग करते हैं बक्सर से, ठीक है, ये बिलोंग करते हैं बक्सर से, ठीक है। इनके बुक के बारे में जान लेते हैं। इनका एक रिसर्च बेस्ड हिंदी बुक था, किस चीज़ पे था, तो सहनाई प्लेयर उस्ताद बिस्मिल खान पे था, ठीक है। ये एक लिख भी रहा है रिसर्च बुक, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं 126 नंबर क्वेश्चन पे, कह रहा है सोमेश्वर रेंज। देखिए सोमेश्वर रेंज जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट ऑफ बिहार में है, तो बिल्कुल सोमेश्वर रेंज जो है वो है आपको वेस्ट चंपारण में, ठीक है। और ये जो रेंज है ना, ये हाईएस्ट पीक, अच्छा एक चीज़ और समझते हैं, इसी पीक पे एक सोमेश्वर फोर्ट है, वो सबसे हाईएस्ट पीक पे है eight hundred sixty five metre के आसपास, ठीक है, याद रखिएगा। और जो हिली एरिया है ना वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट का, ये north west part of Bihar है। इसमें जो हिली एरियाज हैं वो शिवालिक रेंजेस से बिलोंग करते हैं, जिसको हम लोग सोमेश्वर रेंज भी कहते हैं, ठीक है। और इसका एवरेज हाइट अगर हम पूछे तो 450 मीटर के आसपास है, लेकिन 865 मीटर जो सोमेश्वर फोर्ट है वो सबसे हाईएस्ट पीक है यहाँ पर, ठीक है, सोमेश्वर हिल भी कह सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 127 चलते पे चलते हैं। कह रहा है according to the list of list release by the ministry of commerce, which is the highest exporting district of Bihar. Highest exporting district of Bihar की बात करें तो वो बेगूसराय है, ठीक है। तो according to the list release by the ministry, Begusarai is the top position in the highest exporting district of Bihar. Begusarai has emerged as the largest exporting district of Bihar due to the export of petroleum product, याद रखिएगा, ठीक है। और इसको हम लोग और क्या कहते हैं, ये कम्युनिस्ट का एरिया है, ये भी इस बात का भी ध्यान रखिएगा, लेनिन, लेनिन गार्ड भी कहते हैं इसको, ठीक है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 128 को, ठीक है। कह रहा है according to the India forest I S, I F S R, इसको कहते हैं इंडिया फॉरेस्ट स्टेटस रिपोर्ट 2021, टोटल फॉरेस्ट एरिया कितना है बिहार का, तो ये है आपको बिहार का seven three eight zero point seven nine square kilometre, seven three eight zero point seven nine square, square kilometre. मैं इंडिया फॉरेस्ट स्टेटस रिपोर्ट साथ साथ बिहार स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट भी पढ़ा दूंगा मेरे चैनल पे bpsc prelims से पहले, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 129 देखते हैं। अब देखिए इसमें एक्सप्लेनेशन तो मैं दे सकता हूँ, बाकी बिहार वार का भी बता सकता हूँ एडिशनल, लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो कोई फ़ायदा नहीं है। अब 129 पे चलते हैं। कह रहा है with reference to the Bihar budget 2022-23 consider the following statement. कौन सा स्टेटमेंट सही है देखते हैं, ठीक है। कह रहा है in this budget the highest budget provisions has been made in the education department, ठीक है। तो ऐसा है क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है, एजुकेशन डिपार्टमेंट में नहीं किया गया है, ठीक है, तो ये मेरा गलत हो गया। अब कह रहा है this budget is based on 6 sources, ऐसा कुछ नहीं है, उससे ज़्यादा सोर्सेज पे बेस्ड है, हम लोग इसके बारे में जानेंगे, ठीक है। अब कह रहा है according to this budget nine point according to according to this budget 9.7% economic growth rate is expected to be achieved in year 2022-23। ये पूछ रहा है इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ I think I have slipped some point, यहाँ पे मैंने एक गलती कुछ रीड कर लिया। ऑप्शन टू जो है ना, the budget is based on six sources, तो बिल्कुल सही है, छः सोर्सेज पे ही है, जिसमें कौन कौन सा सोर्सेस है, हेल्थ है, एजुकेशन है, investment in industry and industry है, एग्रीकल्चर एंड एलिट सेक्टर है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, रूरल एंड आउटडोर दोनों मिला के, वेलफेयर है, ठीक है, ये सारे छः का छः है। इस बजट में ग्रोथ रेट 9.7% ही एक्सपेक्ट किया गया है बाईस तेईस से, तो टू और थ्री दोनों करेक्ट है, तो ऑप्शन सी होना चाहिए इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन थर्टी पे, कह रहा है which country has signed the MOU memorandum of understanding with the Bihar state skill development mission, ठीक है। <clears throat> कौन सी ऐसी कंपनी है जिन्होंने साइन किया है MOU Bihar state skill development mission से, तो किस चीज़ के लिए, to create supply chain operation talent pool in June दो हज़ार, इन जुलाई 2022। तो ये किस कौन सी कंपनी है, तो ये है फ्लिपकार्ट, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन थर्टी वन पे चलते हैं। कहता है in which session of the Indian National Congress did representative from Bihar first attended, जो सबसे पहली ऐसी कौन सी थी जो आ, बिहार में, बिहार के लोगों ने अटेंड की थी, ठीक है। तो ये आपको कलकत्ता सेशन 1886 वाली है, ठीक है। तो ये पहला सेशन था। और एक चीज़ और हम समझते हैं, पहली सेशन की बात करें 1885 की, तो एक भी, एक भी बिहार से को, किसी कोई भी रिप्रेजेंटेटिव ने इसको अटेंड नहीं किया था, ठीक है। और याद रखिएगा सेकंड कलकत्ता सेशन था, बिहार से रिप्रेजेंट किए गए थे, कौन कौन रिप्रेजेंट किए थे, तो थे शालिग्राम सिंह, विशेश्वर सिंह, ठीक है। और एक चीज़ समझिए, कुल्हाड़िया स्टेट बीएन कॉलेज इन्हीं के नाम पे दिया गया है, बीएन कॉलेज का नाम विशेश्वर सिंह के नाम पे, और पूर्णेंदु नारायण सिन्हा थे और गजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। और in this convention financial support was provided by Darbhanga Maharaj, Hathua and Dumraon Maharaj, ठीक है, याद रखिएगा। तो आगे बढ़ते हैं, तो याद सेकंड जो था ना उस सेशन में हम लोग बिहारी, बिहार से बिहार के रिप्रेजेंटेटिव लोग गए थे। एक सौ बत्तीसवां क्वेश्चन, क्वेश्चन पे चलते हैं। कह रहा है which of the following department was provided maximum finance in the Bihar budget बाईस तेईस, तो कौन सा था, rural development department R D, R D D था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं एक सौ तैंतीस पे, कह रहा है, कह रहा है in which year Maithili was regional language of Bihar was included in the English in the eighth schedule, आठवें शेड्यूल में ऑफिशियल लैंग्वेज वाले शेड्यूल में कब डाला गया था मैथिली को, ठीक है। तो ये आपको 2003 में डाला गया था, ठीक है, ये 2003 में डाला गया था, और उसको याद कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब एक सौ चौंतीसवें नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, which order of the following district of Bihar from west to east is correct. देखिए कह रहा है वेस्ट टू ईस्ट, देखिए आप जहाँ पढ़ रहे हैं ना, आप bpsc की तैयारी कर रहे हो या किसी भी स्टेट pcs की तैयारी कर रहे हो, आप जिस स्टेट की pcs की तैयारी कर रहे हो उसकी मैप तो रहना चाहिए, साथ में इंडिया का फिजिकल, इंडिया का पॉलिटिकल, वर्ल्ड की फिजिकल, वर्ल्ड की पॉलिटिकल और एक एटलस वाली बुक होनी चाहिए आपके पास, एक मैप वाली, ठीक है। अब देखिए कह रहा है वेस्ट टू ईस्ट का करेक्ट ऑर्डर बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी फोर है, तो इसका हो जाएगा वैशाली, मधुबनी, सहरसा, बांका, ठीक है। आप देखोगे तो बिहार, एक मिनट मुझे पेन चेंज करने दीजिए। अब बिहार इस तरीके से बनेगा, ठीक है, मधुबनी यहाँ कहीं लाई करता है, बांका यहाँ कहीं लाई करता है, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा वेस्ट टू ईस्ट हमें ऐसे मूव करना है इस तरीके से, तो वेस्ट टू ईस्ट ये हो जाएगा वैशाली, फिर मधुबनी, फिर सहरसा, फिर बांका, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 135 पे। क्वेश्चन नंबर 135 क्या कह रहा है, which of the following is not, which of the following is not a district with less than 1% participation in the total population of Bihar. तो याद रखिएगा ऐसा कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसमें जो पार्टिसिपेट नहीं करता है 1% पॉपुलेशन, टोटल पॉपुलेशन ऑफ बिहार के, तो ये कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा जहानाबाद, ठीक है। तो याद रखिएगा the list of district with less than 1% share in the total population of Bihar is as follows. अब देखिए जहानाबाद भी करता है और कुछ और डिस्ट्रिक्ट हैं वो मैं आपको, आपको बताता हूँ। तो जहानाबाद जो है जिसकी 1% से ज़्यादा है, ठीक है। बाकी शिवहर की देखा जाए तो शिवहर का 0.62% है total, total population of the state, of the district as compare to the state. Arwal की बात करें तो लग-, अरवल की है 0.62%, लगभग सेम है। शेखपुरा की भी 0.61% और लखीसराय का 0.96, 96% है, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 136 पे। कह रहा है which, which port is, is known as queen of Arabian sea. Arabian sea की कौन सी पोर्ट है, तो कोच्चि पोर्ट को कहते हैं क्वींस ऑफ अरेबियन सी, ठीक है। याद रखिएगा अरेबियन सागर का कौन ऐसी पोर्ट है जिसको क्वीन कहते हैं, ठीक है, तो वो है कोच्चि पोर्ट। चलते क्वेश्चन नंबर 137 पे। कहता है Hirakud hydel power, Hirakud hydel power station is located in which river. तो हीराकुंड डैम भी वही पे है। हीराकुंड डैम किस पे है, महानदी रिवर पे है। हीराकुंड डैम जो है वो लार्जेस्ट अर्थन डैम है, जो मिट्टी की बनी हुई सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट अर्थन डैम है, ठीक है। हीराकुंड डैम के बारे में कभी देखिएगा यूट्यूब पे, आप देख के आप शॉक्ड हो जाओगे कि उस टाइम में इतना बड़ा, इतनी बड़ी आर्किटेक्चर को बनाने का कैसे पॉसिबिलिटी हुआ उनके लिए, ठीक है। 138 पे चलते हैं। अब कह रहा है रानीगंज कोल बेड मीथेन, ठीक है, ठीक है, एसरेज is located in which of the following state. बिल्कुल रानीगंज जो है वो वेस्ट बंगाल में है, सबको पता है, ठीक है। यहाँ पे कोल बेड मीथेन भी बहुत ज़्यादा मिलता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 139 पे। कह रहा है which of the following monsoon account for the, for the most of the rainfall in India. तो ये कौन साउथ वेस्ट मानसून है, साउथ वेस्ट मानसून ही होगा इसका, ठीक है। आंसर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 140 देख रहे हैं। कहता है best quality coal is found in which of the following region. बिल्कुल गोंडवाना रीजन में ही तो फाउंड होता है, ठीक है। गोंडवाना रीजन हो गया छत्तीसगढ़, हमारा तो पूरा इंडिया ही गोंडवाना, गोंडवाना लैंड था पहले। तो गोंडवाना रीजन, जो गोंडवाना रीजन का नाम गोंडवाना क्यों पड़ा पता है, क्योंकि वहाँ पे एक ट्राइब्स होते हैं गोंड, उनकी वजह से, और ये ओल्डर होते हैं और इस वजह से यहाँ पे कोल्स की जो होती है क्वालिटी अच्छी मिलती है, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर 140। ये बेस्ट क्वालिटी ऑफ कोल यहाँ पे मिलती है, कौन सी मिलती है, लगभग 98% जो कोल है ना एंथ्रासाइट एंड बिटुमिनस यहाँ मिलती है, ठीक है। एंथ्रासाइट एंड बिटुमिनस वो यहाँ मिलती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 141 पे। क्वेश्चन नंबर 141 को देखते हैं, ठीक है। कह रहा है which among the following places in India are covered under the seismic zone 5। Seismic zone 5 के अंदर कौन कौन सा एरिया कवर्ड है, तो देखिए ऐसा एरिया जो काफ़ी ज़्यादा पीक पे रहता है, जहाँ पे भूकंप आने का क्षमता बहुत ज़्यादा रहता है, जिससे कि यहाँ पे कौन होगा, कश्मीर होगा, नॉर्थ ईस्ट इंडिया होगा, रन ऑफ कच्छ होगा, तीनों का तीनों हो जाएगा, ठीक है। तो वन टू थ्री सारा होगा, तो more than one of the above होगा, क्योंकि ऑप्शन में कहीं नहीं दे रखा है, तो ऑप्शन ई हमारा करेक्ट आंसर है। हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी टू पे। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी टू क्या कह रहा है, atmospheric pressure is the centre of tropical cyclone in which of atmospheric pressure जो होता है वो सेंटर में किसके, तो ट्रॉपिकल साइक्लोन में किसमें होता है, ठीक है, वो किसमें हमको सेम प्रेशर देखने को मिलेगा, ठीक है, तो वो है आपको very low because of rising warm air, ठीक है। याद रखिएगा बीच का जो सेंटर होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है ट्रॉपिकल साइक्लोन के, उसके बीच में जो सेंटर होता है ना, उसके प्रेशर में बहुत कम प्रेशर होता है, क्योंकि उसमें जो एयर होती है ना, वार्म एयर, वो ऊपर की तरफ उठते रहती है, ठीक है। अब चलते हैं one forty three number question की तरफ, ठीक है। अब देखिए रेगुर जो होता है उसको ब्लैक सॉइल कहते हैं, ठीक है, और याद रखिएगा ब्लैक सॉइल क्यों कहते हैं, और एक चीज़ याद रखिएगा कि ब्लैक सॉइल जो होता है वो वहाँ पे कॉटन को उपजाया जाता है, कॉटन का ये एक तरीके से डोमिनेंसी है यहाँ पे, ठीक है। कॉटन बहुत ज़्यादा उगेगा क्योंकि ये ब्लैक सॉइल है, ब्लैक सॉइल को हम लोग और, और क्या कहते हैं, रेगुर सॉइल कहते हैं, ठीक है। महाराष्ट्र वाले रीजन में आपको अच्छे से देखने को मिल जाएगा। वन फोर्टी फोर पे चलते हैं। कहता है as a result of increase in bank rate by Reserve Bank of India, अगर इंक्रीज किया जाए बैंक रेट को किसके द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, तो क्या होगा, तो क्या देखने को मिलेगा, ठीक है। देखने को यही मिलेगा, liquidity of the market decrease हो जाएगा। लिक्विडिटी कहने का मतलब जो कैश फ्लो होता है वो डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब है बैंक रेट अगर बढ़ जाता है, ठीक है, बैंक रेट बढ़ जाता है, ठीक है, तो आप एक बात बताइए, तो बैंक रेट मतलब मान लीजिए लोन रेट बढ़ गया, ठीक है, तो इंटरेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर बढ़-, बढ़ा दे रहा है बैंक, मान लीजिए अगर हम आपसे लोन ले रहे हैं तो पहले पाँच परसेंट लेता था, अब ले रहा है वो मेरे से टेन परसेंट, तो लोग लोन लेना कम कर देंगे ना, लोग लोन लेना कम कर देंगे, इसका क्या मतलब है, हम लोन नहीं ले रहे हैं मतलब मार्केट में कैश कम हो गई ना, लोन भी तो एक सोर्स है ना जिससे पैसा आता है मार्केट पे, तो, तो पैसा हम लेना इंटरेस्ट पे कम ले रहे हैं तो पैसा मार्केट में कम हो गया, लिक्विडिटी कम हो गया ना मार्केट में, तो वही तो हो रहा है ना, लिक्विडिटी ऑफ मार्केट डिक्रीजेस। काफ़ी ईजी क्वेश्चन है अगर आप इकोनॉमिक्स को थोड़ा भी जानते हैं तो। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी फाइव पे। कह रहा है क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी फाइव कह रहा है when did National Income Committee give its first report, तो पहला रिपोर्ट कब दिया गया था, यह दिया गया था नाइनटीन फिफ्टी वन को, ठीक है, याद रखिएगा। नाइनटीन फोर्टी एट से लेकर forty nine the National Income Committee was appointed under the chairmanship of Professor C Mahalanobis. Mahalanobis आपको पता होगा, महाबलोनिस जो बनी थी। अब देखिए who gave its first report in nineteen fifty one and the final report in nineteen fifty four on the recommendation of this committee. देखिए और एक चीज़ और याद रखिएगा, सेंट्रल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन है ना, वो एस्टेब्लिश किया गया था इसके अंदर में, ठीक है, और जो कलकत्ता में है। अब हम लोग वन फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। कह रहा है increase in which of the following will also increase the liquidity, ऐसा क्या होगा जिसको हम लोग बढ़ाएंगे तो लिक्विडिटी बढ़ जाएगा, मतलब कैश फ्लो बढ़ जाएगा, ठीक है, तो वो हो जाएगा reverse repo rate, reverse repo rate का, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, 147 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कहता है how much, how much of the budget was allocated for the Jal Jeevan Mission, J J M mission जो है इन द यूनियन बजट 2022-23। तो याद रखिएगा ये था छः, ये था आपको 60,000 करोड़। और याद रखिएगा जो बिहार दिवस 2022 में मनाया उसकी भी जो, जो उसकी भी जो थीम थी ना वो जल जीवन हरियाली मिशन ही थी, ठीक है, याद रखिएगा। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 148 पे। 148 क्या कह रहा है, the outer part of the candle flame is blue because it's comes in contact with, किसके कॉन्टैक्ट में आने के कारण ब्लू हो जाता है, तो ये होता है ऑक्सीजन की वजह से, ठीक है। कहता है the blue part of the candle can not be inside because the combustion is an oxidising process. Oxidising process है कंबशन, इसलिए वो बाहर की तरफ ज़्यादा वो होता है। फ्लेम जो होता है वो ऑक्सीजन जो बाहर एबंडेंस में मिलता है ना उसकी वजह से उसकी कलर वो चेंज हो जाती है। अब हम लोग चलते हैं 149 नंबर क्वेश्चन पे। अब हम लोग 149 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। कह रहा है इकोनॉमिक ग्रोथ, इकोनॉमिक सर्वे जो 2022 का है वो प्रोजेक्ट किया है कितना जीडीपी ग्रोथ फाइनेंशियल ईयर 2023 में, ठीक है। तो ये किया आपको 8 से लेके 8.5% तक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 150 और लास्ट क्वेश्चन है, ये था सेट नंबर 1। आगे और बात करेंगे। कह रहा है according to the budget announcement of the year 2022 से 23 at how many places under the PPP model, public private partnership model, it was said that multi modal logistic park would be setup. कितने सारे multi modal logistic park setup किए जाएंगे अंडर पीपीपी मॉडल के द्वारा, तो ये है 4, ठीक है। तो ये था आपको, अ, perfection IAS की पहली mock test full length test series जो मैंने आपको करा दिया। मैं, मैं बोलता हूँ ये कि मैं इसकी पीडीएफ भी डाल दूंगा, ठीक है, लेकिन आप वीडियो को 2 के स्पीड से सुनो, ठीक है ना, वीडियो को 2 के स्पीड से सुनो आराम से, या फिर 1.5 के स्पीड से पूरे क्वेश्चन को देखो। मैंने एक्सप्लेन भी किया है इसको। अगर आपको लगता है कि मेरा कंटेंट वाकई में अच्छा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। साथ साथ में आप ये भी कर सकते हो कि इसकी पीडीएफ या फिर किसी भी चीज़ की पीडीएफ जो मैं ऑलरेडी डाल रखा हूँ, आ, तो वो आप जाके मेरे, आ, टेलीग्राम चैनल पे IAS PCS Simplified है उस पर आप ले सकते हो। साथ में ही IAS PCS Simplified पे आप जुड़ोगे तो मैं इसकी पीडीएफ भी डाल दूंगा। और मैंने ऑलरेडी घटना चक्र की फिजिक्स की प्लेलिस्ट पूरी खत्म कर रखी है, आप जाके देख सकते हो। मैं बेट करता हूँ अगर आप उसको देखोगे तो आपका कंसेप्ट क्लियर होगा, आप फिजिक्स में क्वेश्चन बहुत कम गलत करके आओगे, ठीक है। उसके बाद मैंने पॉलिटी की ल्यूसेंट डाली है और भी मैं कंटिन्यू डाल, डालूंगा ही, और ज्योग्राफी सेशन भी चल रहा है। कुछ मैंने ट्रिक्स के वीडियो डाले हैं, आप जाके देख सकते हो। Thank you.